मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि english अब हर एक एग्जामिनेशन में बहुत ही अच्छे लेवल पर पूछी जा रही है और english को समझने के लिए हमें सबसे ज़्यादा ध्यान देना होता है parts of speech पर। parts of speech की भी अपनी एक खास बात है। parts of speech सभी के सभी अपने साथ एक दूसरे को एक बहुत अच्छे तरीके से जुड़े हुए हैं। अगर किसी भी एक parts of speech को समझना है तो या तो आपको उसके साथ उससे पहले parts of speech को समझना होगा या फिर उसके बाद आए हुए parts of speech में आपको उसकी बहुत सारी बातें खूबसूरती से समझ आएंगी। parts of speech अपने आप में संख्या के अनुसार आठ हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी विद्वान हैं जो इन आठों में एक सज्जन आर्टिकल्स का भी जिक्र कर देते हैं। तो हमारा ये मानना है कि हमारे जो parts of speech हैं वो हमारी english को समझने में सबसे ज्यादा अच्छा रोल प्ले करती हैं। तो मैं आज आप लोगों के साथ शुरू कर रहा हूं एक खूबसूरत सी चीज जिसे हम कहेंगे parts of speech का बेताज बादशाह noun. ठीक है बच्चों, बेताज इसलिए कहेंगे हम, इससे बहुत सारे सवाल बनाने की टेक्निक तो हम सीख जाते हैं, इससे बाकी सारे parts of speech को समझने का एक बहुत खूबसूरत बेस हम बना देते हैं, लेकिन इसी के साथ साथ हम सारे के सारे parts of speech में आपस का लिंक कैसे बना देते हैं ये हमें समझने में ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए सफर को शुरू करते हैं। parts of speech में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हमारी <clears throat> noun. आज हम आप सभी के साथ मिलकर इस डिस्कशन को शुरू करते हैं। Noun एक बेहतरीन टॉपिक, एक बहुत लंबी चौड़ी बातचीत समझाने के लिए जो हमारे लिए बेहद ज्यादा जरूरी है। लगभग हर एक एग्जामिनेशन में, आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, noun के बेसिस पर आपको हर एक चीज बहुत सरल तरीके से आनी चाहिए। और मेरा ये पूरा प्रयास रहेगा कि मैं आप सभी के साथ मिलकर noun को बिल्कुल सरल से सरल तरीके से समझा सकूं और हर एक चीज को बेहद खूबसूरत तरीके से आसान बना सकूं। आइए मेरे दोस्तों, हर बात को ध्यान से समझते चले जाएंगे। Noun <clears throat> अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट है और noun से पहले हमें एक दो बातों को थोड़ा सा ध्यान से समझना होगा। और वो एक दो बातें क्या हैं, थोड़ा सा इस बात पर ध्यान दीजिएगा बेटा। सबसे पहली बात जिसे हम कहते हैं शब्द, एक दूसरी बात है जिसे हम कहते हैं फ्रेज, और एक तीसरी बात है जिसे हम कहते हैं सेंटेंस। ये तीन छोटी-छोटी खूबसूरत चीजें हैं <clears throat> जिनका हमें ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये तीनों छोटे के छोटे जो शब्द है ना, ये तीनों के तीनों छोटे-छोटे शब्द noun को आगे बढ़ाने में हमारी मदद करेंगे। जब हम इस वर्ड की बात करते हैं, वर्ड को हिंदी में हम कहते हैं शब्द, ठीक है। जब इसकी डेफिनेशन की हम बात करते हैं बच्चों, तो वर्ड की जो डेफिनेशन है हम कहते हैं a meaningful unit, a meaningful unit of letters.
यानी कि अक्षरों की एक न्यूनतम इकाई, अक्षरों की एक छोटी से छोटी इकाई को हम शब्द कहते हैं। अब ये जो न्यूनतम इकाई है, इस इकाई के आधार पर ही हम लोग इसके छोटे-छोटे हिस्से बांटते हैं, जिसे हम parts of speech कहते हैं। <clears throat> ठीक है बच्चे, आपस में स्वर और व्यंजन को जब हम मिलाते हैं तब वो एक दूसरे के साथ मिलकर एक सार्थक इकाई बनाते हैं। उदाहरण के लिए अगर मैं आपके सामने कहूं, एक छोटा सा मैंने शब्द लिखा, आप जब इन तीनों के तीनों अल्फाबेट को आपस में या तीनों के तीनों लेटर्स को जब आपस में मिलाते हो तो हाँ, एक खूबसूरत सा शब्द बन जाता है और जिसका अर्थ आपके दिमाग में इस तरीके का एक चित्र बनाता है, कार यानी कि एक वाहन है। ठीक है भाई, बात खत्म होगी। अब मेरे दोस्तों अगर मैं इसी चीज को इस तरीके से कहूं तो आप थोड़े से परेशान हो जाएंगे और कहेंगे सर इसका तो कोई अर्थ नहीं है। जब इसका कोई अर्थ नहीं है तो ये शब्द परिवार से भी बाहर हो गया। <clears throat> ठीक है बच्चों, तो जब हम इसकी बात कर रहे हैं, तो जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो यही हमारे अक्षरों की एक सार्थक इकाई जब बनती है, यानी कि अक्षरों को हम अर्थ के आधार पर एक टुकड़े में बांट देते हैं, तो ये बन जाता है हमारा वर्ड। और इसी वर्ड की कैटेगराइजेशन को अगर हम समझते हैं तो यही हमारे सामने हो गए parts of speech. Parts of speech की संख्या जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है मेरे भाइयों, parts of speech की संख्या अपने आप में कुल कितनी हो गई, they are eight in number, आठ हैं। और इस आठ के साथ एक हमारे जो प्यारे से रिश्तेदार हैं, आर्टिकल्स हम इसे कहते हैं। ठीक है, फाइन। अब मैंने शब्द यूज किया है रिश्तेदार, थोड़ा इसको आसान बनाते हैं बेटा, क्योंकि पहले छोटी-छोटी चीजों का ना बेसिक अगर आपका तैयार हो जाएगा, आप इस चीज को फिर खूबसूरती से समझ पाओगे। ठीक है, <clears throat> थोड़ा ध्यान से समझते हैं। parts of speech की अगर हम बात करते हैं तो parts of speech अपने आप में हम सभी बच्चों ने बचपन से इनका नाम पढ़ा है। आठ होते हैं, जिसमें सबसे पहले आपका noun है। अब मैं अपनी बात बताऊं बचपन की, बचपन में मेरे मुंह से noun को नोनू कहने की आदत होती थी, ठीक है, और हम noun को अक्सर नोनू कह दिया करते थे, ये टंग स्लिप हुआ करता था, जबान फिसल। अब बेटा सबसे पहले प्रोनाउन, एक दूसरा parts of speech आ गया प्रोनाउन, तीसरा parts of speech आ गया जिसे हम कहते हैं एडजेक्टिव, <clears throat> एक अगला parts of speech आ गया जिसे हमने कहा वर्ब, और इसके बाद एक अगला पार्ट ऑफ स्पीच आता है हमारा एडवर्ब। आगे हम बढ़ते हैं तो फिर आती है खूबसूरत सी चीज जिसे हम कहते हैं कंजंक्शन। अगली बातचीत आती है दोस्त जिसे हम कहते हैं क्या चीज, प्रेपोजिशन। और आखिर parts of speech के परिवार में एक शब्द आता है जिसे हम कहते हैं इंटरजेक्शन। ठीक है बच्चों, अब ये सारे parts of speech हुए, <clears throat> ये सारे parts of speech हुए, राइट। अब थोड़ा सा ध्यान से समझना, मैंने इसको बेताज बादशाह के नाम से जाना, आखिर बेताज बादशाह क्यों कहा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा।
अगर Noun नहीं होता तो प्रोनाउन रिप्लेस किससे करता? सवाल तो वाजिब है, प्रोनाउन रिप्लेस कर नहीं पाता किसी को। अगर Noun नहीं होता तो एडजेक्टिव क्वालिफाई किसको करता, यानी कि ये क्वालिफाई करने की क्षमता खत्म कर देता। अगर Noun नहीं होता वर्ब एक्शन किसके लिए करती? ओके सर, ये भी वाजिब बात है, है ना। अब अगर Noun नहीं होता तो वर्ब एक्शन करना भूल गई थी, और अगर वर्ब नहीं रहा तो बात समझ रहे हैं तो एडवर्ब क्या काम करती, बोलो हाँ। ठीक है बेटा, फिर से एक बार ध्यान से समझना, अगर Noun नहीं होता तो प्रोनाउन रिप्लेस नहीं कर पाता, एडजेक्टिव क्वालिफाई करना नहीं पाता, इसी तरीके से वर्ब एक्शन नहीं कर पाती, और इसी तरीके से वर्ब का नेचर भी डिसाइड नहीं हो पाता। बोलो हाँ। ठीक है, अगर Noun नहीं होता तो कंजंक्शन से हम जोड़ते किसको, बात उलझ गई, बोलो हाँ। ठीक है, अगर Noun नहीं होता तो Noun से पहले आकर प्रेपोजिशन यूज किसके लिए होती? आपके दिमाग में फिर से सवाल उठ गया, अरे गुरुजी बात तो सही कह रहे हो, प्रेपोजिशन का अस्तित्व भी चैलेंज हो गया, प्रेपोजिशन भी अपने आप में चैलेंज हो गया, प्रेपोजिशन की संभावना भी खत्म हो गई। ठीक है ना। और अगर Noun नहीं होता, अगर Noun नहीं होता तो बाबू ये सोच के मुझे बताओ, बिना Noun के हम सडन फीलिंग्स किसके लिए बताते? बिना Noun के हम सडन फीलिंग्स किसके लिए बताते? ये भी अपने आप में संभव नहीं होता। इसका मतलब ये समझ आ रहा है कि अगर हमारा ये बेताज बादशाह नहीं होता तो सारे parts of speech खतरे में पड़ जाते हैं। हाँ है ना, मेरी बात समझ रहे हैं? तो भैया ये तो हो गए हमारे के समारे सारे के सारे क्या भाई, ये आठ हो गए। <clears throat> ठीक है, अब इनमें हमारे एक बहुत ही प्रिय है, और वो प्रिय कौन है भाई? इनमें हमारे एक बहुत ही प्रिय है जिन्हें हम कहते हैं क्या, हमारे प्यारे से फूफा जी। ठीक है ना जी। अब ये फूफा जी थोड़े से नकचढ़े हैं, ठीक है ना, थोड़े से ये नकचढ़े हैं। क्यों नकचढ़े हैं? क्योंकि ये हमारे फूफा जी कहलाते हैं भाई साहब आर्टिकल्स। ठीक है, ये ऐसे नकचढ़े फूफा जी हैं, ये वैसे तो अपना इनका कोई मीनिंग नहीं है। आ, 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 आप सोच के देखो ना मेरे भाई, आर्टिकल्स के नाम सभी लोग जानते हैं, ठीक है, आर्टिकल्स के नाम सभी लोग जानते हैं, लेकिन ये ऐसे फूफा जी हैं जिनका अपना कोई मीनिंग नहीं है, कोई भी इनका अपना कोई सेंस नहीं है, ये बिना Noun के कहीं स्टैंड नहीं करते। लेकिन शैतान इतने बड़े हैं कि ये भी इन सभी के बीच आकर कहीं कहीं अपनी शक्ल दिखाएंगे और बार-बार कहेंगे कि मैं हूं, मैं हूं, मेरा नाम लो, मुझे याद करो। तो ये है हमारे क्या मेरे भाइयों, ये है हमारे प्यारे से खूबसूरत से फूफा जी। तो आओ बच्चों, तो कहानी हमें ये समझ में आ गई है कि सारे के सारे जो parts of speech हैं उनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल है डेफिनेटली किसका है भाई, Noun का है। और इन्हीं Noun के साथ साथ कहीं कहीं ये जो हमारे प्यारे फूफा जी हैं, ठीक है, मैं इनको लिख देता हूं ताकि ये बीच बीच में आए तो भैया हमारे प्यारे प्यारे बच्चों को याद रह जाए कि फूफा जी का बहुत बड़ा रोल है। ठीक है, अब मेरे दोस्तों आ जाओ अपनी कहानी पर वापस आते हैं। <clears throat> अपनी कहानी पर वापस आते हैं, Noun की इस कहानी को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो Noun को जब हम समझते हैं मेरे बच्चों, Noun को जब हम समझते हैं तो Noun के इस परिवार में Noun को हम एक वर्ड की तरह भी पढ़ेंगे, Noun को हम एक शब्द की तरह भी पढ़ेंगे, ठीक है भैया। यानी कि Noun एक अकेला शब्द की तरह कैसे काम कर सकता है, ठीक है। एक दूसरी चीज मैंने लिखी थी लेकिन उसको हटा दिया था, लेकिन अब इसके बारे में हम समझेंगे, है ना। हिंदी में इसे हम कहते हैं पद, ठीक है ना। यानी कि अगर Noun के पहले, Noun के पहले कुछ और शब्द जुड़ जाएं तो ये सारे के सारे इकट्ठे मिलकर क्या बनाते हैं, Noun बनाते हैं। और कैसा Noun बना देते हैं, Noun बनाने का काम करते हैं अधूरा अर्थ। क्या बनाने का काम करते हैं, अधूरा अर्थ, ठीक है ना जी। ये क्या बताते हैं, अधूरा अर्थ। अधूरा का मतलब आधा अधूरा अर्थ बनाएंगे, पूरा अर्थ बनाने की क्षमता नहीं होती है। यानी कि अगर किसी Noun के साथ हम कुछ और शब्दों को मिलाकर लिख दें तो जब कुछ और शब्द इसके साथ हम लिखने का काम करते हैं तो ये Noun आधा अधूरा अर्थ बनाते हैं। फिर एक अगली चीज इसी परिवार से जुड़ जाएगी, वो कौन सी हो गई भाई, वो चीज जुड़ गई जिसे हम कहते हैं क्या, सेंटेंस। क्या कहते हैं भाई, जिसे हम क्या कहते हैं, सेंटेंस, ठीक है। और ये वाला जो सेंटेंस है ना, इसका तो एक बहुत ही खूबसूरत सा नाम हम कहेंगे, जिसे हम कहेंगे क्या बाबू, Noun क्लॉज, ठीक है। जिसे हम क्या कहेंगे, Noun क्लॉज, <clears throat> ठीक है। तो हमारा ये जो भी आज जब टॉपिक हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं आप सभी के साथ मिलकर, अभी तक हमने दो बातों को ध्यान से समझा। Noun पढ़ना हमारे लिए क्यों जरूरी है, ठीक है। फिर हमने समझा Noun नहीं तो बाकी parts of speech खतरे में है, और वो हमारे फूफा जी वो भी गुस्से में बैठे हैं, उनके भी साथ भी हम अपनी आराम से बातचीत जरूर करेंगे। फिर हमें समझ में आया कि Noun को जब हम पढ़ते हैं तो Noun को पढ़ते पढ़ते हमें तीन एरियाज पर अपने आप को एक्सपर्ट बनाना है, ठीक है। तीन ऐसे एरियाज पर हमें बड़ा ध्यान देना है जिनकी वजह से हमारे बाकी सारे parts of speech तैयार हो जाएंगे और कहीं-कहीं आर्टिकल्स भी हमारी ताकत बन जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आपको लेके चलता हूं जादू की छड़ी के साथ आपके पुराने दिनों में। मेरे प्यारे छोटे दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी से पूछना चाहूंगा, बचपन में आप सभी ने Noun ki definition क्या पढ़ी थी? हम्म, मैं याद दिलाता हूं। Noun ki definition आपने पढ़ी थी क्या? Noun is the name of a person, <clears throat> a place और अ थिंग, ठीक है जी। आप लोगों ने Noun ki definition इस तरीके से पढ़ी थी, बोलो हाँ, ठीक है। आ, आ, आप इसे हिंदी में कहते थे संज्ञा। क्या कहते हैं? संज्ञा। बचपन में आप कैसे पढ़ते थे इस बात को? संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को कहते हैं। याद आया? चलो अभी याद आ जाएगा। जिन भाइयों को अभी तक याद नहीं आया उनको अभी याद आएगा। मैं आप सभी के सामने छोटे-छोटे तीन वाक्य लिख रहा हूं, आप उनमें Noun थोड़ा सा पढ़कर पहचानने की कोशिश करना, ठीक है। मैंने कहा रौनक कॉल्ड गीता, ठीक है जी। मैंने आपके सामने कहा the boy.
The boys played cricket, ठीक है। The army came here. मेरे छोटे भाइयों, आपके सामने तीन वाक्य लिखे हैं। इन तीनों के तीनों लिखे हुए वाक्यों को थोड़ा ध्यान से पढ़ना है और तीनों के तीनों इन लिखे हुए वाक्यों में आपको समझना है कि आखिर इनमें noun कहाँ कहाँ पर लिखा है। अब आप ये कहोगे साहब कि noun अपने आप में क्या है, किसी व्यक्ति का नाम, किसी स्थान का नाम या फिर किसी वस्तु का नाम। ठीक है भाई। अब देखो बाबू, पहले सवाल की बात करते हैं हम, तो क्या लिखा है, रौनक। आप कहोगे जी व्यक्ति का नाम है, तो क्या हो गया अपने आप में noun हो गया। रौनक कॉल्ड गीता, ये भी इंसान का नाम है, क्या हो गया, noun हो गया, हाँ है ना। आगे अगर हम देखते हैं तो बॉयज लड़कों के लिए यूज हुआ है, नाम बताया है, इसलिए हमने इसको भी क्या कह दिया भाई, noun कह दिया, हाँ है ना। अब इस noun के साथ कौन चिपका बैठा है, हमारे प्यारे कौन थे रिश्तेदार है, आप कहोगे सर फूफा जी, याद आया, ये हमारे प्यारे फूफा जी आगे। ठीक है, आगे हमने देखा प्लेड, आपने कहा क्रिकेट, क्रिकेट खेल का नाम है, ठीक है जी, ये हो गया हमारे सामने फिर से noun. ठीक है, अब इस आर्मी को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये हो गया हमारे सामने noun. ठीक है, इंसानों के समूह को कहते हैं। फूफा जी साथ ही खड़े हैं, ठीक है, फूफा जी बीच बीच में आएंगे और आपको महसूस करवाएंगे कि फूफा जी के बगैर काम चलेगा नहीं। ठीक है भाई, हाँ है ना। अब इस हेयर की अगर हम बात कर रहे हैं तो कई सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन पैदा हो गई कि गुरुजी इस हेयर को अगर मैं देखूं <clears throat> इस हेयर को अगर मैं देखूं तो ये हेयर तो मुझे स्थान का नाम लग रहा है। अरे गड़बड़ हो गई भैया, गड़बड़ हो गई, हाँ या ना। ठीक है, ये तो धोखेबाज आ गया हमारे सामने। ठीक है, अब धोखेबाज कैसा आ गया, हमें तो गुरुजी ये लग रहा है ये किसी स्थान का नाम है, पर हकीकत में इसे देखकर कुछ कुछ होता है, है ना, होता है ना कुछ कुछ। इसको ही हमें समझना है कि आखिर ये लेवल कौन सा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो लिखा हुआ छोटा सा शब्द है ये अपने आप में noun नहीं है। ठीक है जी, अब ये noun कैसे नहीं है, है ना, जैसे आप हेयर को अगर यूज कर रहे हो तो हेयर का मतलब यहां पर, अब यहां पर का मतलब मैं अपनी क्लास ले रहा हूं आप लोगों के लिए स्टूडियो से, तो यहां पर तो मतलब स्टूडियो समझ आ रहा है, मुझे तो ये noun जैसा लग रहा है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, आप जिस लेवल पर हैं, <clears throat> आप जिस लेवल पर पढ़ रहे हैं, इस लेवल पर पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा ऐसे ही मुस्कुराना पड़ेगा और इस मुस्कुराहट के साथ साथ आप लोगों को सीखना पड़ेगा मेरे साथ थोड़ा सा बड़ा लेवल, जिसे हम कहते हैं क्या चीज, फंक्शनल लेवल। क्या सीखना होगा, फंक्शनल लेवल। ठीक है, मुस्कुराना तो पड़ेगा, लेकिन मुस्कुराने की वजह आ, तुम हो नहीं, मुस्कुराने की वजह फंक्शनल ग्रामर है। यानी कि जितना गहराई से हम इसके फंक्शन को सीख गए, उतना ही गहराई से हम इसकी सारी बात को सीख गए। फंक्शनल शब्द बना है किससे, <clears throat> फंक्शन से। फंक्शन का मतलब हमें क्या समझ में आ रहा है? आप कहोगे सर यूसेज। क्या समझ में आ रहा है? यूसेज, यानी कि हम क्या सीखने की कोशिश कर रहे हैं? प्रयोग के आधार पर। किस चीज के आधार पर? आप कहोगे सर प्रयोग के आधार पर। <clears throat> ठीक है भाई, किस चीज के आधार पर सीख रहे हो आज आप मेरे साथ मिलकर कहानी को? प्रयोग के आधार पर, यानी कि देखने से नहीं पता चलना ये शब्द क्या है, पता चलेगा कैसे? जब हम ये देखेंगे कि इस शब्द का हम प्रयोग कैसे करते हैं, इस शब्द का हम प्रयोग कैसे करते हैं। ठीक है, तो यानी कि अब हम लोगों को बचपन की बात में एक ऐसा गद्दार पकड़ में आया जो गद्दार ये सवाल उठा गया कि बेटा तुम्हें Noun पूरी तरह से आता है या नहीं आता। तो Noun को अब बेहद आसान अच्छे तरीके से आपको सिखाने का वायदा हम आगे लेके चलते हैं दोस्तों। यानी कि अब हम लोगों को आप सभी के साथ मिलकर Noun को समझना होगा फंक्शनल लेवल पर, यानी कि Noun का एग्जैक्टली हम प्रयोग कैसे करते हैं। ठीक है, ठीक है मेरे बच्चों, तो कहानी को शुरू कर दें अब हम। <clears throat> आ जाओ, अब हम कहानी को शुरू करेंगे। Noun ki definition को, Noun ki definition को अगर फंक्शनल लेवल पर हम समझने का काम करें, ठीक है, Noun ki definition को अगर हम फंक्शनल लेवल पर समझने का काम करते हैं तो इसे हम कहते हैं क्या चीज? नाम बताने वाला कोई भी शब्द। क्या कहते हैं बाबू? नाम बताने वाला कोई भी शब्द, कोई भी शब्द हो सकता है, लेकिन सिर्फ क्या बताए? नाम बताए। आप कहोगे सर नाम ऐसे कैसे बता दें हम? मैं कहूंगा बेटा बहुत आसान है नाम बताना, तुम देखो जरा प्यार से, है नाम बताने की इस विधि को ध्यान से समझेंगे सारे मेरे प्यारे भाइयों। कैसे समझेंगे? Noun को बताने वाली अगर हम तरीके को समझें तो नाम बताने वाले शब्द के छोटे छोटे आधार बना लेते हैं। आप कहोगे सर सबसे पहले तो हम उन चीजों का नाम बता सकते हैं, हम उन चीजों का नाम बता सकते हैं जो विजिबल हैं। विजिबल का मतलब जिन्हें हम देख सकते हैं। विजिबल का मतलब क्या हुआ? जिन्हें हम देख सकते हैं। जितनी भी चीजें मुझे दिखाई दे रही हैं वो सब की सब चीजों के अपने नाम हैं। जैसे कि अगर मैं आपको कहूं भाई किसी भी आप पर्सन की बात कर लो, किसी भी भाई आप प्लेस की बात कर लो, किसी भी भाई थिंग की बात कर लो, हर चीज का अपना नाम है। हाँ या ना? स्कूटर है, कार है, आ, लड़का है, लड़की है, गोपाल वर्मा है, चुन्नू है, चुन्नू का पापा है, किसी का भी नाम लिख लो, हर किसी का नाम है। बोलो हाँ ठीक है। फिर आपके दिल में कुछ कुछ होता है, कैसे होता है? आप कहोगे सर फिर तो ऐसी भी चीजें हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते, जिन्हें हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं। <clears throat> मैं कहूंगा बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा, जिन्हें आप देख नहीं सकते सिर्फ महसूस कर सकते, वो कौन सी खूबसूरत चीजें होंगी? वो भी खूबसूरत चीजें हैं, फेल्ट ओनली। तो जिन्हें देख नहीं महसूस कर सकते हैं, इन्हें याद करने का हमने एक तरीका बना दिया। क्या कह दिया? एफ ए क्यू एस। क्या बना दिया बाबू? एफ ए क्यू एस। अब इस एफ ए क्यू एस की अगर हम बात करें, अगर इस एफ ए क्यू एस की अगर हम बात करें तो एफ ए क्यू एस की फुल फॉर्म मेरे साथ साथ पढ़ने की कोशिश करो भाई। एफ से हमने क्या लिख दिया? फीलिंग। ए से हमने क्या लिख दिया भाई? एक्शन। क्यू से हमने क्या लिख दिया भाई? क्वालिटी। ठीक है, और भाई एस से हमने क्या लिख दिया भाई? स्टेट। <clears throat> ठीक है, एफ ए क्यू एस की फुल फॉर्म हमने कह दी। सबसे पहले क्या कहेंगे? फीलिंग, एक्शन, क्वालिटी, स्टेट। कोई बच्चों के सिर में दर्द होगा, अरे गुरुजी स्टेट कौन से राज्य से हो? मैं कहूंगा बेटा स्टेट का मतलब राज्य नहीं होता है, क्या होता है? अवस्था होता है। क्या होता है? स्टेट का मतलब राज्य नहीं होता। पता चले गुरुजी हम उत्तर प्रदेश से पढ़ रहे हैं, नहीं, गलत बात। स्टेट का मतलब क्या होता है? स्टेट का मतलब अवस्था होता है। अवस्था के उदाहरण भी बताऊंगा, चिंता नहीं करना, बेचैनी दिल में नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि अब आपके दिल में noun राज करेगा भाई। इसी से एक अगली कैटेगरी बनती है भाई, जिसे हम लोग कहते हैं क्या? जिसे हम लोग कहते हैं यूनिट। आप कहोगे अरे गुरुजी ये क्या ले आए, पहली बार देख रहे हैं। अरे भैया बहुत मजा आएगा। यूनिट हम कहते हैं उस शब्द को, यूनिट हम कहते हैं उस शब्द को जो क्या बताएगा? इकाई। इकाई का मतलब क्या होता है? इकाई का मतलब हमें समझ में आता है कोई भी ऐसा शब्द, कोई भी ऐसा शब्द जो किसी चीज को काउंट करने के लिए या फिर मेजर करने के लिए यूज होता है, ऐसी यूनिट, ऐसा noun जो काउंट करने या मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं। कैसे यूज करते हैं भी सिखाऊंगा, टेंशन नहीं लेने का भाई, फाइन। फिर एक अगली चीज आती है दोस्त, जिसे हम लोग कहते हैं क्या भाई, जिसे हम लोग कहते हैं क्या? आप कहते हैं सर जो noun तो नहीं है पर noun के जैसा अगर कोई काम कर जाए तो, तो उसे आप क्या कहेंगे? Noun equivalent. बात को ध्यान से समझना, noun तो नहीं है पर noun के जैसा काम कर जाए, कैसे? ध्यान से समझना। कभी कभी ऐसा होता है जैसे अगर मान लो मेरे कान में खुजली हो रही है तो मैं क्या करता हूं, ईयरबड्स है नहीं, मैंने अपनी गाड़ी की चाबी उठाई खड़च, और मैंने अपनी चाबी से अपने कान को साफ कर डाला। वाह, पता चला किसी को है? देखो मजाक मजाक में सच में मैंने कान भी साफ कर लिया है ना। आप कहोगे अच्छा अब समझ में आया, ईयरबड है नहीं पर चाबी का आपने यूज किया कैसे, जैसे आपके पास ईयरबड है, हाँ कि ना। फिर से समझो, फिर से समझो, मान लो मैं क्लास में पढ़ा रहा हूं और किसी बच्चे का ध्यान नहीं है, ठीक है, किसी बच्चे का ध्यान नहीं है, तो मैं क्या करता, मैं भाई चौक का एक टुकड़ा तोड़ता और उस बच्चे को फेंक के मारता, है ना, और जैसे उसको फेंक के मारता सोनू एकदम डर जाता और सीधा बैठ जाता, सॉरी सर, याद आया? यानी कि मेरे पास इशारा करने की कोई चीज नहीं है, लेकिन मैंने उस चौक के टुकड़े का प्रयोग किया, कैसे, जैसे कि वो कोई हथियार हो। बोलो हाँ। तो noun नहीं पर noun के जैसे भी होते हैं। क्या होते हैं, इससे भी मिलाऊंगा भाई, ठीक है। अब मेरे प्यारे छोटे भाइयों, कहानी थोड़ी सी मजेदार हो गई है। क्या <clears throat> कहानी थोड़ी सी मजेदार हो गई है? कैसे मजेदार हो गई है, अब बड़े ध्यान से समझने की कोशिश करना। हम जब noun परिवार से जुड़ रहे हैं तो हमारे दिल में एक सवाल यह भी आएगा कि गुरुदेव noun ki definition बता दी, noun की कैटेगराइजेशन बता दी कि noun को कितने हिस्सों में बांट सकते हैं, अब यह भी तो बताओ कि अगर किसी लिखे हुए वाक्य में हमें Noun नजर आए तो इसकी पहचान क्या होगी? तब ये भी तो बताओ गुरुजी, Noun की पहचान कैसे होगी? किसी भी लिखे हुए वाक्य में हम Noun को पहचाने कैसे? दिमाग में तो सवाल आएगा ना, बिल्कुल आएगा भाई, बिल्कुल आएगा और आना भी चाहिए। अरे भाई जो बच्चा पढ़ रहा है उसके दिमाग में सवाल आना चाहिए, सवाल आएगा तभी वो अपनी नॉलेज को आगे बढ़ा सकता है। तो भैया Noun को पहचानने के लिए ना हमने छोटे छोटे प्यारे प्यारे तीन शब्दों का ध्यान रखा। कौन से तीन शब्दों का ध्यान रखा? सबसे पहले हम लोगों ने एक सवाल पूछा व्हाट से। व्हाट का मतलब हिंदी में क्या होता है? <laughs> हिंदी में क्या होता है व्हाट का मतलब? आप कहोगे गुरुजी क्या होता है और क्या होता है, ठीक है। अब दूसरा शब्द मैंने आपसे कहा भाई <clears throat> हु, हु को हिंदी में क्या कहेंगे? कौन कहेंगे, हाँ है ना। फिर एक तीसरा आ गया गंदा बच्चा जिसे हम कहते हैं हुम। जब हुम हम कहते हैं तो इसे हम किसे भी कह सकते हैं या फिर किस को भी कह सकते हैं, ठीक है बेटा, फाइन। तो ये भी बात हमारे सामने आ गई, ठीक है। तो Noun की हमने डेफिनेशन समझी, Noun किस तरीके से पहचानना है उसको लेकर ये तीन छोटे छोटे शब्द हमने आपके सामने रखे। अब मैं आपके सामने लिखूंगा कुछ वाक्य और Noun को पहचानना आप लोगों को सिखाऊंगा। आप इस बात पर बड़ा ध्यान दीजिएगा मेरे बच्चों, क्योंकि ये जितने parts of speech का खेला है ना, रुको जरा सब्र करो, ये जितना Noun को पहचानने का खेला है ना बेटा, ये सारा खेला केवल तभी समझ में आएगा जब Noun को अच्छे से पहचान लोगे, ठीक है ना। अब अगर Noun अच्छे से समझ आ गया तो सारा खेल आपको अच्छे से समझ आएगा। तो सबसे पहले पहचान ही हम अपनी ओके कर लेते हैं। मैं आप सभी बच्चों के सामने, मेरे प्यारे दोस्तों, <clears throat> मैं आप सभी के सामने कुछ वाक्य लिखूंगा। इन लिखे हुए वाक्यों में Noun को पहचानना हम सीखेंगे, ठीक है। आज शुरुआत करते हैं, ठीक है। Kiran will guide <clears throat> Tarun. Shekhar wants a book. बेटा हर एक सवाल को ध्यान से पढ़ना है, Noun पहचानने की कोशिश करना है, ठीक है। Mohan went home. Happiness is a gift. Laughter cures stress. Shikha will come tomorrow. Tomorrow never comes. Geeta loves her home.
A week has 7 days. <clears throat> Mohan wanted some rupees. मेरे प्यारे दोस्तों, इन लिखे हुए 10 वाक्यों को अपनी स्क्रीन पर ध्यान से देखेंगे, ठीक है। और इन लिखे हुए वाक्यों को जब आप ध्यान से देखेंगे तो आप इन लिखे हुए वाक्यों में मुझे ये बताएंगे मेरे बच्चों कि कहाँ कहाँ कौन से लिखे हुए वाक्य में noun है। मैं थोड़ी देर के लिए आपकी स्क्रीन से हट रहा हूं, ध्यान से पढ़ के बताएंगे। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अब कहानी को आगे लेके चलते हैं। हर एक लिखे हुए वाक्य में हम noun को पहचानेंगे आपकी मदद के साथ, ठीक है। एक बार वापस आते हैं। Noun कोई भी नाम बताने वाला शब्द हो सकता है। अब नाम बताने वाले शब्द को जिसे हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, एक ऐसा शब्द जो गिनने या मेजर करने मतलब मापने के काम आता है, या noun जैसा कोई भी शब्द। Noun की पहचान के लिए तीन शब्दों का हमने जिक्र उठाया बाबू। कौन से तीन शब्दों का हमने जिक्र उठाया? सबसे पहले हमने पूछा व्हाट से सवाल, फिर हमने पूछा हु से सवाल, और फिर हमने पूछा किससे, हुम से सवाल, ठीक है। ठीक है मेरे बच्चों, हमने इन तीन सवालों के आधार पर किसी भी लिखे वाक्य में noun को पहचानना है। अब एक एक करके बात को समझते हैं। सबसे पहला सवाल मैंने पूछा, कौन गाइड करेगा तरुण को? आपने कहा किरण। अगर सर कौन का जवाब मिल रहा है, हु से जवाब मिल रहा है, तो ये noun है। किरण विल गाइड हुम, किरण किसे गाइड करेगी? आपने कहा गाइड का मतलब होता है सलाह देना, परामर्श देना, ठीक है ना भाई। किरण किसको सलाह देगी? आपने कहा तरुण को। तरुण अपने आप में क्या हुआ, किसे का जवाब आया, noun हो गया। मैंने कहा हु वांट्स अ बुक, कौन चाहता है किताब को? आपने कहा शेखर, noun हो गया। शेखर वांट्स व्हाट, शेखर को क्या चाहता है? आपने कहा सर भाई साहब शेखर क्या चाहता है? आपने कहा जी किताब। अरे बोलो हाँ, इजी होगा बच्चे। अगले सवाल की बात करते हैं सर, हु वेंट होम, आपने जवाब दिया noun, ठीक है। अब आप मुझे ध्यान से सोचकर बताएंगे दोस्तों कि यहां लिखा हुआ ये जो होम है, हम्म, यहां लिखा जो ये होम है, ये हमें व्हाट का जवाब दे रहा है या ये हमें वेयर का जवाब दे रहा है? चलो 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 पढ़कर मुझे बताएंगे, जवाब देंगे, ठीक है। चलो चलो <clears throat> पढ़कर मुझे जवाब देंगे। शाबाश, सवाल को ध्यान से पढ़ोगे मजा आएगा मेरे बच्चों, है ना। मैंने आपसे सवाल पूछा मोहन क्या गया या मोहन कहां गया? आपने मुझे जवाब दिया गुरुदेव मोहन कहां गया। क्या का जवाब नहीं है। अब कहां का जो जवाब हमें शब्द देता है वो parts of speech के अनुसार एडवर्ब है। क्या है? parts of speech के अनुसार क्या है? एडवर्ब है। मैंने पूछा मोहन कहां गया, जाने के बारे में बता रहे हो, वर्ब के बारे में बता रहे हो, तो वर्ब के बारे में बताने वाला कौन हो गया? बोलो, एडवर्ब हो गया यार। कैसी बात कर दी लल्ला। इधर तो देखो, ये लाइन मारी थी हमने, वर्ब के बारे में बताने वाला कौन होता है? एडवर्ब। ऐसे नहीं चलेगा भैया, ठीक है ना। हाँ, नहीं तो सासू माँ बुरा मान जाएगी आपकी, ध्यान रखना भैया, ठीक है। हाँ, english गड़बड़ नहीं होने देंगे अब हम। <clears throat> अब देखो ध्यान से, स्थान बताने वाला ये शब्द है, क्या है बेटा? स्थान बताने वाला ये शब्द है, लेकिन स्थान बताने के जैसा काम नहीं कर रहा। अरे हाँ है ना, ये जवाब हमें noun का नहीं, ये जवाब हमें दे रहा है किसका? वेयर का, यानी कि एडवर्ब हुआ। अरे बोलो हाँ। आगे हम देखने का काम करते हैं, व्हाट इज अ गिफ्ट, क्या है एक गिफ्ट? आपने कहा हैप्पीनेस, व्हाट का जवाब दिया तो noun हुआ। अब मेरे बच्चे एक बात ध्यान से समझो, हैप्पीनेस को कोई देख सकता है? बताओ जरा। आप मेरे साथ मिलकर पढ़ रहे हो, english को सीख रहे हो, दिल में गुदगुदी मच रही है, हर चीज को सीख रहे हो। आप मुझे एक बात बताओ, आपको खुशी महसूस हो रही है, मैंने क्या बोला? खुशी महसूस हो रही है, यानी कि ये दिखाई नहीं, सिर्फ महसूस होने वाली क्वालिटी है। अब जो चीज महसूस हो रही है तो यही है वो कौन, यही है वो जो फेल्ट ओनली करी कैटेगरी से है, फेल्ट ओनली परिवार से है, ठीक है बेटा, हाँ है ना। हैप्पीनेस क्या है? आपने कहा गिफ्ट, गिफ्ट वस्तु हो सकती है, ये भी noun हुआ। आगे पढ़ते हैं सर, लाफ्टर क्योर्स स्ट्रेस, क्या इलाज करता है तनाव का? आपने कहा लाफ्टर, यानी कि ये भी लाफ्टर क्या है? <laughs> कई सारे बच्चे कहते हैं लाफ्टर तो सर दिखाई देता है, नहीं, लाफ्टर सिर्फ महसूस होता है। किसी का मुस्कुराना आपके लिए इंस्पिरेशन हो सकता है, किसी का मुस्कुराना आपके लिए इंसल्ट हो सकता है, किसी का मुस्कुराना आपके लिए है कुछ भी हो सकता है। मुस्कुराना किसी का महसूस किया जा सकता है। मेरी बात समझ रहे? आप अपने जीवन में तरक्की कर रहे हो, आप अपने जीवन में मेहनत करके सीख रहे हो, आपका पड़ोसी आपके ऊपर हंस रहा होगा, है ना। ये जो हंस रही है दुनिया मेरी नाकामियों पे ताने कस रही है दुनिया, दुनिया आप पर मुस्कुरा रही है। किसी का मुस्कुराना इंसल्ट है, किसी का मुस्कुराना आपके लिए मोटिवेशन है, महसूस होता है। लाफ्टर क्योर्स व्हाट, आपने कहा स्ट्रेस, ये हो गया क्या बाबू? Noun हो गया, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, शिखा इंसान का नाम है, Shikha will come tomorrow, Shikha will come. अब आप मुझे एक बात बताओ, ध्यान से सोच के बताना, ये लिखा हुआ टुमारो मुझे व्हाट का जवाब दे रहा है या फिर ये मुझे व्हेन का आंसर दे रहा है? चलो सोचो और बताओ। देखो बच्चों, आप लोग कोशिश किया करो जवाब देने की। जब आप लोग कोशिश करते हो जवाब देने की तो आप सीख रहे हो, ठीक है ना। ये नहीं सोचना कि सर हमारे जवाब पढ़ नहीं पाएंगे, हम क्यों जवाब नहीं, आपको जवाब देना है, ठीक है। मैंने कहा शिखा विल कम, आपने कहा सर यहां पर ये जो हमें आंसर मिल रहा है व्हाट का नहीं व्हेन का आंसर मिल रहा है, है ना। तो जो व्हेन का आंसर अपने आप में दे वो parts of speech के अकॉर्डिंग क्या हो गया बाबू? एडवर्ब हो गया, ठीक है, बोलो हाँ। अब अगले सवाल की अगर हम बात करते हैं, अगला सवाल हमारे सामने है व्हाट नेवर कम्स, क्या कभी नहीं आता? आपने कहा टुमारो। अब यहां ये जो लिखा हुआ टुमारो है, ये मुझे यहां पर व्हाट का आंसर देने की वजह से क्या हो गया? Noun हो गया।
अब देखो भाई, दिल से धोखा दूर हो जाएगा। कैसे धोखा दूर हो जाएगा कि गुरुजी जब इसकी हमने बात की तो यहां पर ये किसका काम कर गया? आप कहोगे गुरुजी ये तो Noun का काम कर गया। जब हमने यहां पर इसको ध्यान से देखा तो ये किसका काम कर गया? आप कहोगे गुरुजी ये गंदा बच्चा काम कर गया Noun का। यानी कि ये तो वो शब्द हो गए जो Noun तो नहीं है पर Noun के जैसा काम कर जाते हैं। Noun तो नहीं है पर Noun के जैसा काम कर जाते हैं। समझ आ रही है मेरे बच्चे बात? बोलो हाँ। ठीक है बेटा, बात समझ में आ रही है बेटा? हर बात दिल पे लिख दूंगा, टेंशन मत लो। आगे हमारा सवाल लिखा है भाई, क्या लिखा है? लिखा है गीता, ये तो एक इंसान का नाम है, तो ये क्या हो गया भाई? Noun हो गया। अब मेरे बच्चों अगर आगे हम बात को समझें तो यहां पर Geeta loves her home, Geeta को क्या प्यारा है? अपना घर प्यारा है, है ना। तो बेटा ये अपने आप में क्या हो गया? Noun. क्यों? क्योंकि ये मुझे किसका जवाब दे रहा है? व्हाट का। किसका जवाब दे रहा है बेटा जी? <clears throat> व्हाट का। अब देखो फिर से गुगली आ गई हमारे सामने। किस बात की गुगली आ गई? आप कहोगे गुरुदेव हमें अब थोड़ी सी बात समझ में आई कि यहां पर ये होम हमें जवाब दे रहा था किस चीज का? वेयर का। यहां ये होम हमें जवाब दे रहा है किस चीज का? व्हाट का। यानी कि देखने में दोनों एक ही शब्द हैं। अब हमें यह समझ आया जो आप यहां कह रहे थे, प्रयोग के आधार पर हमें अब ग्रामर समझनी है। यानी कि किसी भी शब्द को जब तक वाक्य में प्रयोग नहीं कर लें, किसी भी शब्द को जब तक हम किसी सेंटेंस में यूज ना कर लें, तब तक हमें नहीं पता चलता एग्जैक्टली ये क्या काम कर रहा है। समझ आ गया मेरे बच्चे बात? तो यानी कि अब हमें समझ में ये आ गया कि जब हम किसी भी लिखे हुए वाक्य में ये देख लेते हैं कि वो किस तरह से काम कर रहा है, तब तक हम किसी को Noun नहीं कहेंगे। समझ आ गया बच्चों? चले आगे। आओ मेरे प्यारे भाइयों, <clears throat> इसी परिवार में थोड़ा आगे बढ़ते हैं। मैंने कहा व्हाट हैज सेवन डेज, आपने कहा वीक। व्हाट का अगर ये हमें आंसर दे रहा है तो क्या हो गया बाबू? Noun हो गया। और वीक अपने आप में कैसा Noun हो गया? आप कहोगे सर वीक अपने आप में यूनिट हो गया, क्योंकि इससे हम दिनों को गिन सकते हैं, समय को गिन सकते हैं। समझ रहे? जिस चीज से हम दिनों को, समय को गिन सकते हैं, वो शब्द ऐसा हो गया जिससे हम गिनती कर सकते हैं। आगे हमने कहा अ वीक हैज व्हाट, आपने कहा डेज, ये भी अपने आप में क्या हो गया? Noun हो गया, है ना, यूनिट वाला Noun, यू का मतलब यूनिट हो गया। अब अच्छा एक बात मैं आपसे पूछूंगा, <laughs> मेरे दिल में बहुत देर से आ रही है एक बात, मुझे थोड़ा सा ध्यान करके बताओ भाई। मैं अगर आपसे ये सवाल पूछूं कि बाबू Noun से ठीक पहले आकर जो Noun को क्वालिफाई कर दे, हम उसे क्या कहते हैं? जो Noun से ठीक पहले आकर Noun को क्वालिफाई कर दे उसे हम क्या कहते हैं? सोचो, बताओ फिर से। Noun से पहले आकर जो Noun को क्वालिफाई कर दे, Noun की विशेषता बता दे, सही पकड़े हो भैया, क्या कहला जाएगा भैया? एडजेक्टिव कहला देगा, हाँ के ना। तो बाबू इस Noun से पहले ये जो सेवन लिखा हुआ है ये अपने आप में क्या हो गया है? आप कहोगे अरे गुरुजी ये गंदा बच्चा एडजेक्टिव हो गया है। क्या हो गया है? एडजेक्टिव हो गया है। इजी। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, मोहन इंसान का नाम है, Noun हो गया। मोहन वांटेड व्हाट, आपने कहा रुपीज। सर रुपीज अपने आप में Noun है, और कौन से वाला Noun है?
यूनिट रुपीज से हम गिनते हैं अपने धन को, ये यूनिट है, ठीक है। अब इसी Noun से ठीक पहले लिखा हुआ ये जो सम है, क्या हो गया? Noun से पहले लिखा हुआ Noun की विशेषता बताने वाला, ठीक है बच्चे। खैर यहां तक हमें समझ में आया Noun की परिभाषा क्या है, Noun काम कैसे करता है, Noun किसी भी लिखे हुए सेंटेंस के अंदर पहचाना कैसे जाता है। समझ आ गया बच्चों? चलिए, अगर ये वाली बात हमें अच्छे से समझ में आ गई है, ठीक है, ओके, अब ये वाली बात अगर हमें अच्छे से समझ में आ गई है, ठीक है, तो हम इसी चीज को अब आगे लेकर चलते हैं, ठीक है बच्चे। अब हमें कहानी को थोड़ा सा आगे लेके चलना है, लेकिन कहानी को आगे हम केवल खूबसूरती से समझ सकते हैं तब जब हम Noun की सारी छोटी छोटी बातें अच्छे से समझ लें। यानी कि सबसे पहले हमें बड़े प्यार से समझना होगा काइंड्स ऑफ नाउन्स। Noun होते कितने प्रकार के हैं, ठीक है, Noun होते कितने प्रकार के हैं। तो सबसे पहले छोटी प्यारी बात हम समझने की कोशिश करेंगे, Noun आखिर होते कितने प्रकार के हैं। आ जाओ बच्चों, एक एक करके समझते चलेंगे। देखो भाई, सबसे पहला हमारा शिकारी आया है कौन, जिसे हम कहते हैं प्रॉपर Noun. क्या कहते हैं भाई जिसे हम, जिसे हम क्या कहते हैं बाबू, बोलो जरा, प्रॉपर Noun, ठीक है, हाँ कि ना। अब जब प्रॉपर Noun की हम बात करते हैं तो प्रॉपर Noun अपने आप में होता क्या है भाई? प्रॉपर Noun अपने आप में होता है एक ऐसा शब्द जो, या एक ऐसा नाम जो किसी का भी अपना स्पेसिफिक नेम है। स्पेसिफिक का मतलब क्या हो गया? हम्म, स्पेसिफिक का मतलब हो गया विशिष्ट नाम। विशिष्ट का मतलब क्या हो गया? चलो मैं इसको बड़ी सिंपल भाषा में लिख देता हूं, खास नाम। जो क्या हो गया बेटा, किसी का खास नाम, ठीक है जी, अपने आप में ये खास नाम होता है। जब भी आप इसको लिखने की कोशिश करते हैं तो इसका इनिशियल लेटर यानी कि जो शुरुआती अक्षर है वो कैसा होता है, बड़े अक्षर में लिखा जाता है। बड़े अक्षर का मतलब क्या कह दिया आपने, अपर केस। अपर केस का मतलब क्या हुआ, बड़े अक्षर। <clears throat> अपर केस का मतलब क्या कह दिया बेटा आपने, बड़े अक्षर। जब भी आप किसी प्रॉपर Noun की बात करते हैं, यानी कि जब भी आप किसी भी proper name of a person की बात करते हैं, तो proper name of a person के लिए हमेशा एक बात ध्यान रखना। अच्छा, parts of speech में एक हमारे रिश्तेदार का नाम लिखवाया था मैंने। Parts of speech में एक हमारे रिश्तेदार का नाम हमने लिखवाया था, बहुत खतरनाक थे वो रिश्तेदार, है ना। हाँ जी, याद आ गया। वो बीच बीच में आएंगे, अपनी शक्ल दिखाएंगे, आपको परेशान करके जाएंगे। तो किसी भी इंसान का अगर हम नाम लिखते हैं तो मेरे बच्चों ध्यान रखना, हम उससे पहले किसी का भी फूफा जी का यूज नहीं करेंगे। फूफा जी का यूज ना करने का मतलब क्या कर दिया हमने, जीरो आर्टिकल, ठीक है, आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे, है ना। अब अच्छा अच्छा चलो ये एक और बात मैं आपके दिल पे लिख देता हूं, जीरो आर्टिकल का मतलब क्या हुआ, ए, एन या फिर द, हम इनका बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करेंगे, हम इनका बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है दोस्तों। <clears throat> ओके, अब चलो उदाहरण बता भी देता हूं आप लोगों को, है ना बच्चे, थोड़े से उदाहरण पर आ जाओ बेटा। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण पर अगर हम आए तो जैसे मैंने एक तो नाम लिख देना भाई साहब, दिल्ली, नहीं दिल्ली नहीं, इंडिया, ठीक है, है ना। चलो आजकल बड़ा मुद्दा चल रहा है, इंडिया को हम भारत कहेंगे, हमने भारत लिख दिया, ठीक है मेरे दोस्तों, ठीक है भाई। अच्छा अगर हम कहें, चलो इसी बातचीत के साथ नाम लिख लेते हैं, ठीक है। आ, मैंने लिख दिया करण, ठीक है, नाम लिख देते हैं भाई अर्जुन, ठीक है भाई, किसी इंसान का नाम, ठीक है, स्थान का नाम लिख दिया, वस्तु का नाम भी लिख लेते हैं यार, क्या फर्क पड़ता है, है ना। जैसे चलो भाई वस्तु का नाम लिखना है, खूबसूरत, चलो बेटा नौकरी लगते ही आप लोगों को गाड़ी लेनी है फॉर्च्यूनर, टन टन, ठीक है, टशन में फॉर्च्यूनर लेके चलेगा थारा भाई, ठीक है बेटा। तो ये हमारा हो गया कौन भाई, प्रॉपर Noun, ठीक है, ये हो गया कौन भाई, <clears throat> प्रॉपर Noun. अब मेरे बच्चों इस प्रॉपर Noun का ही एक दूसरा बिगड़ा हुआ भाई है जिसका नाम बड़ा खूबसूरत है, इसी का बिगड़ा हुआ भाई है, क्या नाम है इसका, इसे हम लोग कहते हैं बेटा कॉमन Noun. आप कहोगे सर ये कौन है भाई, इसी का बिगड़ा हुआ, इसी के ठीक उलट कर चलेगा भाई। अब कॉमन Noun की अगर हम बात करते हैं तो ये कौन हो गया, कॉमन Noun एक ऐसा नाम है जिसे हम कहते हैं जनरल नेम। जनरल नेम का मतलब साधारण नाम। जनरल नेम का मतलब क्या हुआ बेटा, साधारण नाम। साधारण नाम का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब समझ में आता है, ये एक ऐसा नाम है जो प्रदर्शित करता है, रिप्रेजेंट्स अ क्लास और कैटेगरी, जो क्या प्रदर्शित करता है, किसी भी वर्ग को या किसी भी प्रजाति को। जैसे उदाहरण समझना, मैं अगर कहता हूं राहुल बाहर खड़ा है, राहुल बाहर खड़ा है, राहुल कौन हो गया, किसी का अपना खास नाम, स्पेसिफिक नेम, प्रॉपर Noun हुआ। राहुल को हटाकर अगर मैं कहता हूं, राहुल को हटाकर अगर मैं कहता हूं एक लड़का बाहर खड़ा है, आप तुरंत सोचोगे लड़का, कौन लड़का? लड़का तो कोई भी हो सकता है, बोलो हाँ। यानी कि जिस जैसा कोई भी हो सकता है उसी को हम कहते हैं क्या? जनरल नेम, ठीक है। इसके जब शुरुआती अक्षर की हम बात करते हैं, यानी कि जो इसका शुरुआती अक्षर है, यहां गंदा बच्चा क्या था? बड़े अक्षर में था, यहां हम इसको किस में लिख देंगे? लोअर केस में, यानी कि छोटे अक्षर। क्या लिख देंगे भाई? छोटे अक्षर, ठीक है बेटा। अब अगर हम यहां पर किसी भी इंसान के नाम के साथ कुछ भी नहीं लगा रहे थे तो भैया ध्यान रखना, जो भी हमारा कॉमन Noun होगा, जो भी हमारा कॉमन Noun होगा वो इसके ठीक खिलाफ जाएगा। इसका मतलब उसे अपने साथ ए एन या द कंपलसरी चाहिएगा। ये नहीं मानने वाला, ये कहता है जी नहीं मैं तो बिना फूफा जी के चलूंगा ही नहीं। मैंने कहा ठीक है भैया तुम्हारी माननी पड़ेगी, हमको दिक्कत नहीं है। उदाहरण लिखते हैं फिर प्यार को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है बेटा। उदाहरण को लिखते हैं फिर प्यार को आगे बढ़ाएंगे। जैसे मैंने एक आपके सामने लिख दिया अ बॉय, अ गर्ल, मैंने कहा अ कार, ठीक है जी। मैंने आप सभी के सामने लिखा अ गार्डन, ठीक है बच्चों। यहां तक की बात समझ में आ गई? ठीक है बच्चों, यहां तक की बात अच्छे से समझ आ गई। चलिए बच्चों अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, ठीक है ना। प्रॉपर Noun समझ लिया, कॉमन Noun समझ लिया। अब मेरे प्यारे बच्चों हम थोड़ी सी बात को इसी से आगे लेकर चलने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हर एक चीज को ना ये पहचान लिखते हुए हम चल रहे हैं ताकि हम किसी भी तरह के लिखे हुए Noun को अच्छे से पहचान सकें। पहचानना बहुत जरूरी है Noun के कॉन्सेप्ट, उसके बाद अपने आप आपको समझ आने शुरू हो जाएंगे, ठीक है बच्चे। चलिए बेटा आगे बात बढ़ाते हैं। तो एक अगले टाइप के Noun पर हम बात करते हैं जिसे हम कहते हैं मटेरियल Noun, ठीक है, जिसे हम कहते हैं क्या? मटेरियल Noun. अब मेरे बच्चों मटेरियल Noun क्या होता है? आप कहोगे गुरुजी मटेरियल Noun तो कुछ मटेरियल से संबंधित हो गई बात है ना। मटेरियल Noun तो जिस तरीके से ये उसी तरीके से मटेरियल Noun की भी पकड़ बनाते हैं। आ जाओ भाई, मटेरियल Noun किसे कहते हैं हम? सर एक ऐसा नाम होगा ये नेम ऑफ सब्सटेंस और मैटर, यानी कि कैसा नाम होगा ये? किसी भी धातु या पदार्थ का नाम होगा। कोई भी धातु हो सकती है, कोई भी पदार्थ हो सकता है जिससे कोई दूसरी चीज बनती है। मैंने ये शर्ट पहनी, किससे इस चीज बनी है? आप कहोगे सर ये कॉटन से बनी है। मेरे हाथ में एक रिंग है, रिंग किसकी है? आप कहोगे सर गोल्ड की है। अरे बोलो हाँ बाबू। एक बात और यहाँ हमें याद रखनी है कि जो मटेरियल Noun है ना, ये जो मटेरियल Noun है, द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं इसे हम हिंदी में, ठीक है। इसके साथ ना एक गंदा बच्चा बिल्कुल भी नहीं आता। कौन सा? फूफा जी का ये वाला रूप बिल्कुल भी नहीं आता, ठीक है ना। आखिर ऐसा क्यों होता है, इसके कारण को हम जानेंगे कुछ समय के बाद, ठीक है ना। फाइन, हम किसी भी मटेरियल Noun के साथ ए या एन का यूज नहीं करते। अब इसकी छोटी सी बात के कुछ एग्जाम्पल्स हम लेकर चलेते हैं।
अगर हम इसकी बात करते हैं किसी भी मटेरियल Noun की, तो बाबू मटेरियल Noun के लिए जिस तरीके से हमने कह दिया भैया गोल्ड, हमने एक और एग्जाम्पल लिख दिया भैया क्या, सिल्वर, है ना। अगर आप कहोगे तो वाटर भी इसी की कैटेगरी में आता है, राइट। अगर चलो भाई साहब ब्रोंज, इसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, तांबा, राइट, ठीक है भाई। तो ये जितना भी हमारा मटेरियल है वो सब किसमें आता है, लो भाई मैंने एक और लिख दिया आपके लिए मिल्क, किस कैटेगरी में आता है सब ये? आप कहोगे गुरुजी ये सारा का सारा जो है किस कैटेगरी में आ गया हमारा, मटेरियल Noun कैटेगरी में आ गया। किस कैटेगरी में आ गया बेटा, ये सारा का सारा आ गया हमारा मटेरियल Noun कैटेगरी में, ठीक है भाई। कैटेगरी वाइज थोड़ा थोड़ा याद करते हुए चलना है, जिसके बेसिस पर आगे चीजें आसान हो जाएं। चलो बेटा एक अगले टाइप के Noun से मुलाकात कराता हूं, और इस Noun को हम कहते हैं कलेक्टिव Noun. इस Noun को हम कहते हैं क्या मेरे भाई, कलेक्टिव Noun. कलेक्टिव नाम से, शब्द से समझ आ रहा है जो कलेक्ट करे, कलेक्ट का मतलब जो इकट्ठा करे, इकट्ठा करने का मतलब जो किसी के इकट्ठे होने का एक नाम है, समझ रहे हैं, जो किसी के इकट्ठे होने का नाम बताने की कोशिश करे, यानी कि जो किसी चीज के समूह की जानकारी हमें दे, है ना। तो ये किस चीज का है, नेम ऑफ अ ग्रुप। क्या हो गया भाई ये, नेम ऑफ अ ग्रुप। अब ये आप ग्रुप को समझेंगे तो ग्रुप किस चीज का होगा, ग्रुप होगा सिमिलर का। ऐसा नहीं है ना, ऐसा नहीं है ना कि जो एक जैसे नहीं हो उनका थोड़ा समूह बना सकते हैं। मेरी बात समझ है, संभव तब हो सकती है जब एक ही जैसे बहुत सारे जानवर हो, हम उनके ग्रुप का एक नाम रख देते हैं, है ना। तो बेटा ग्रुप जब सिमिलर का हो सकता है तो किस किस का हो सकता है, ग्रुप सिमिलर का हो सकता है भाई, एनिमल्स का हो सकता है, ठीक है ना भाई। अगर हम कहें तो अ, सर पीपल का हो सकता है, सर अगर हम इसी कैटेगरी में कहें तो <clears throat> थिंग्स का भी हो सकता है, इसी का अगर हम नाम लें तो प्लेसेस का भी नाम हो सकता है। थोड़ा उदाहरण लेकर चलते हैं। कुछ बच्चों के दिल में आ रहा है कि सर उदाहरण से पहले ये तो बताओ क्या फूफा जी का कोई रोल होगा इनके साथ? वो कहानी थोड़ी अधूरी है, इसके साथ आर्टिकल्स का यूज होगा या नहीं होगा उसको हम जानेंगे कुछ समय के बाद, ठीक है। आर्टिकल्स का इनके साथ यूज होगा कि नहीं होगा वो हम जानेंगे कुछ समय के बाद, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। चलो चलो थोड़े से इसके भी एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने लिख लेता हूं। एग्जाम्पल्स में अगर मैं आपके सामने, चलिए थोड़ा सा आपको मेहनत करनी है, राइट। मैं आप सभी के सामने कुछ कलेक्टिव Noun के एग्जाम्पल लिख रहा हूं, आप इनको पहचान के बताना है किसके ग्रुप हैं, ठीक है जी। <clears throat> चलिए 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 फटाफट से बताने की कोशिश करेंगे।
चलिए भाई, चार शब्द लिखे हैं, इन चारों को पहले ध्यान से एक बार पढ़ो, अपने मन में इनके जवाब सोचो, फिर मैं इनके आंसर्स आपको बताऊंगा। ठीक है भाई, आ जाओ बेटा। बेवी की अगर हम बात करते हैं तो बेवी ग्रुप होता है। किस चीज का ग्रुप होता है? Bevy is a group of girls, लड़कियों के समूह को बेवी कहा जाता है। आर्मी किसे कहा जाता है? Army is a group of soldiers, ठीक है ना। और अगर इसी से आप एनिमल्स को समझने की कोशिश करो तो एंट्स का जो समूह है, यानी कि जो एंट्स का समूह है उसको भी हम इसी नाम से बताने का काम करते हैं। गैलेक्सी किस चीज का समूह होता है? गैलेक्सी ऑफ स्टार्स, ठीक है। कंट्री किस चीज का समूह होता है भाई? कंट्री यानी कि देश किस चीज का होगा? Country is a group of states, ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई, हाँ कि ना? तो यानी कि किसी भी समूह की जब हम बात करते हैं तो कोई भी समूहवाचक संज्ञा हिंदी में कहते हैं इसे। जब जब सब सम-, समूह की बात करोगे तो ग्रुप किसका? एक ही जैसे इंसान हो, एक ही जैसी वस्तुएं हो, या एक ही जैसे किसी भी प्लेस की नाम, ठीक है बेटा। चलिए, तो ये जो हमारे चार, हम लोगों ने Noun ki definition पढ़ी मेरे बच्चों, ध्यान से देखो, अभी हमने Noun ki definition पढ़ी, किस तरीके से पढ़ी है भाई? हमने Noun ki definition पढ़ी है थोड़ी खूबसूरती से, और ये पढ़ा है हमने क्या भाई कि Noun की एक पहली कैटेगरी है जिसे हम कहते हैं विजिबल। क्या कहते हैं जिसे हम? विजिबल, यानी कि जिसे देखा जा सकता है। बोलो हाँ। अब अगर इस देखे जाने वाली बात को थोड़ा सा ध्यान से हम समझते हैं मेरे प्यारे छोटे भाइयों, अगर हम इसको थोड़ा सा ध्यान से समझते हैं, यानी कि जो विजिबल कैटेगरी के हमारे, जो विजिबल कैटेगरी के हमारे खूबसूरत से ये शब्द हैं वो क्या है? आप कहोगे सर विजिबल कैटेगरी के जो हमारे खूबसूरत से शब्द हैं वो ये पहले चार Noun ही हैं। आपका प्रॉपर Noun, आपका कॉमन Noun, आपका कलेक्टिव Noun, आपका मटेरियल Noun. हम इन सभी को क्या कर सकते हैं? आप कहोगे साहब खूबसूरती से देख सकते हैं। ये सब किस कैटेगरी में है? विजिबल कैटेगरी में है। आप इन्हें देख सकते हैं, देखकर इनको पहचान सकते हैं, इनका नाम बता सकते हैं। अरे भाई बोलो हाँ। तो फिर यहां से लड़ाई कहां चलेगी भाई? यहां से लड़ाई आगे चलेगी सर, जो दिखाई ना दे उसे हम किस नाम से जानते हैं? That is called abstract noun. उसे हम किस नाम से जानते हैं बेटा? एब्स्ट्रैक्ट Noun के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं बेटा? एब्स्ट्रैक्ट Noun, जो दिखाई नहीं दे, जिन्हें सिर्फ हम क्या कर सकते हैं? महसूस कर सकते हैं, <clears throat> ठीक है ना। यानी कि एब्स्ट्रैक्ट Noun की पुरानी बात याद आ गई भैया हमको। क्या चीज याद आ गई भैया? जो हम लोगों ने इसे फेल्ट ओनली कैटेगरी में रखा था, वो फेल्ट ओनली कैटेगरी का जिक्र हम कर देंगे। बोलो हाँ। फेल्ट ओनली कैटेगरी को याद करने के लिए ट्रिक बनाई थी भाई साहब, एफ ए क्यू एस, याद आ गया मेरे भाइयों? हाँ है ना भाई। एफ से क्या लिखा था हमने? फीलिंग लिखा था, ठीक है। ए से हमने क्या लिखा बाबू? एक्शन। सर क्यू से हमने क्या लिख दिया? क्वालिटी। और एस का मतलब क्या बताया था बेटा? आपने कहा था सर हिंदी भी बता दो, तो फीलिंग जिसे महसूस करते हैं, भावना हो गया, एक्शन किसी भी काम का नाम हो गया, क्वालिटी किसी गुण का नाम हो गया, और स्टेट का मतलब क्या हो गया? कोई भी अवस्था, कोई भी अवस्था, <clears throat> ठीक है। अब आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान से याद करना होगा। जब मैंने आप सभी के सामने यहां सेंटेंसेस दिए थे <clears throat> तो इन लिखे हुए सेंटेंसेस में ये लिखा हुआ हैप्पीनेस क्या है? हम्म?
ये लिखा हुआ हैप्पीनेस क्या है? आप कहोगे सर इसे हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं। बोलो हाँ। जब आप हैप्पीनेस की बात करते हो तो गुरुजी हैप्पीनेस को सिर्फ और सिर्फ क्या कर सकते हैं? आप कहोगे सर हैप्पीनेस को सिर्फ महसूस कर सकते हैं, हैप्पीनेस दिखाई नहीं देती। हाँ है ना, कोई खुश दिखाई भले ही दे जाए लेकिन खुशी को महसूस किया जा सकता है, ठीक है ना। अब थोड़ा सा इसको आसान बनाते हैं। हमने कुछ शब्द लिखे थे दोस्तों, उन शब्दों को यहां पर फिर से लिख देते हैं। जैसे एक शब्द हमने लिखा हैप्पीनेस, क्या लिखा बेटा? एक शब्द हमने लिखा हैप्पीनेस। एक शब्द हमने लिखा, चलो कुछ एब्स्ट्रैक्ट Noun के एग्जांपल्स लिखते हैं। चाइल्डहुड, एक शब्द हम लोगों ने लिखा हुआ देखा। लाफ्टर, है ना, एक शब्द हम लोगों ने लिखा देखा लव, ठीक है। एक शब्द हम लोगों ने इसी का एंटोनिम लिख दिया भाई हेट्रेड, ठीक है। तो ये शब्द हैं जिनको हम देख नहीं सकते, महसूस कर सकते हैं। अरे वाह जी वाह, एक इंसान किसके लिए ज्यादा तड़पता है? फ्रेंडशिप के लिए, दोस्ती हो, हर किसी से हमारी अच्छी दोस्ती हो। अरे हाँ है ना, ठीक है बेटा। अरे भैया ये शब्द भी तो आया था हमारी लिस्ट में, दैट इज कॉल्ड ऑनेस्टी, है ना। अब इन सभी के सभी शब्दों की अगर आप बात करते हो तो ये सारे वो शब्द हैं मेरे प्यारे छोटे दोस्तों, ये सारे वो शब्द हैं जिन्हें देखा नहीं महसूस किया जा सकता है, जिन्हें देखा नहीं महसूस किया जा सकता है। तो भाई अगर महसूस किए जाने वाले शब्दों को अगर थोड़ा गौर से समझा जाए तो हैप्पी के साथ कुछ जुड़ गया है, हुँ? चाइल्ड के साथ कुछ जुड़ गया है, लाफ के साथ कुछ जुड़ गया है, ऑनेस्ट के साथ कुछ जुड़ गया है, फ्रेंड के साथ कुछ जुड़ गया है, हेट के साथ कुछ जुड़ गया है, और लव तो अपने आप में लव है ही। अरे हाँ है ना, मेरी बात समझ रहे? यानी कि हर किसी के साथ कुछ जुड़ रहा है। खेल जब जुड़ने का है मेरे प्यारे दोस्तों, जब खेल जुड़ने का है तो इस जुड़ने की प्यारी सी कहानी को खूबसूरती से समझो, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चे हैं जो कहते हैं कि सर हमें वोकैब्स याद नहीं होती। वोकेबलरी याद ना होने के दो कारण हैं। एक, आप वोकेबलरी की रिपीटेशन नहीं करते, यानी कि जो भी आपने शब्द पढ़ लिया है आप उस शब्द को बार बार नहीं बोलते। जब तक आप उसे बार बार नहीं बोलोगे, रिपीटेशन नहीं करोगे, you will certainly forget that word. Second thing, दूसरी चीज, आप उस शब्द को बनाया कैसे गया है वो सीखना नहीं चाहते। अगर आपको ये पता चल जाए वो शब्द बना कैसे है, मतलब उस शब्द की बनावट कैसे है, ठीक है, उसी चीज को मैं आज मैं आपको समझाऊंगा भी। अगर आपको उस शब्द के बनावट समझ में आ जाए तो आपके लिए उस शब्द में कुछ भी नया नहीं है। कैसे? आओ ध्यान से देखो मेरे बच्चों, एक प्यारी सी खूबसूरत सी कहानी मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं। इसे हम कहते हैं एफिक्स। क्या कहते हैं साहब? एफिक्स। एफिक्स को अगर हम थोड़ा सा हिस्सों में बांटने की कोशिश करें <clears throat> तो एफिक्स को जब हिस्सों में बांटा जाता है तो सबसे पहला इसका हिस्सा निकल कर आता है जिसे हम कहते हैं प्रीफिक्स, ठीक है। और इसी का एक दूसरा भाई है जिसे हम लोग कहते हैं क्या चीज?
सफिक्स। ठीक है, थोड़ी सी हिंदी भी बता देता हूं भाई। इस प्रीफिक्स को अगर हम समझने की कोशिश करें तो इसे हिंदी में हम कहते हैं उपसर्ग। ठीक है भाई, और जब सफिक्स की हम बात करते हैं तो इसे हम हिंदी में कहते हैं क्या चीज, प्रत्यय। खत्म। ठीक है जी, ये दूसरी हिंदी होगी। फाइन। अब अगर हम बात करें कि गुरुजी प्रत्यय और उपसर्ग के बारे में तो आपने बता दिया, गुरुदेव हमें यह भी तो बताओ ये लगते किसके पहले और किसके बाद हैं। तो मेरे बच्चों जिससे पहले या जिसके बाद लग जाते हैं ये, उसे हम कहते हैं क्या चीज, रूट। रूट का मतलब क्या होता है भाई? रूट का मतलब होता है basic form of a word, किसी भी शब्द का मूल रूप। ठीक है ना, हिंदी लिख देता हूं, इसे हम कहते हैं क्या चीज, शब्द का मूल रूप या फिर मूल टुकड़ा। शब्द का मूल रूप या टुकड़ा, यानी कि जो अपने आप में शब्द का मुख्य रूप है, इसे और टुकड़ों में बांटना उसका अर्थ खत्म कर देता है। ठीक है, चलो थोड़ा आसान बनाते हैं ना, बहुत हो गई गहरी बातें, थोड़ी सी आसान बात करते हैं आपके लिए, है ना। मैं आप सभी के लिए मेरे छोटे भाइयों कुछ शब्द लिख रहा हूं, आप उसमें प्रीफिक्स, सफिक्स और रूट पहचान कर दिखाएंगे। ठीक है ना भाई, मैं आपके सामने एक काम कर रहा हूं, छोटे छोटे नन्हे नन्हे पांच वर्ड्स लिख रहा हूं। ठीक है, पांचों के पांचों वर्ड्स में थोड़ी सी मेहनत करके दिखाएंगे। चलो भाई, इंपेयरमेंट, लॉयलिटी, ठीक है, मैनेजमेंट। इन शब्दों को ध्यान से देखना बेटा और मुझे ये बताना है कि इनमें कहां प्रीफिक्स है और कहां सफिक्स है। ठीक है बेटा, थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश करेंगे। Impairment, loyalty, management, discovery, humanity. चलिए मेरे बच्चों, इन पांचों शब्दों को थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे, इन पांचों शब्दों को थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे। ठीक है, शाबाश, आओ बेटा। <clears throat> जब हम इन सभी के शब्दों की बात करते हैं तो इन सभी के सभी शब्दों में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पेयर हमारे सामने एक मुख्य शब्द है। ठीक है जी, यही अपने आप में एक मुख्य शब्द है। इसी से पहले आया ये इम अपने आप में क्या है, शब्द से पहले जो जुड़ा प्रीफिक्स है। अब ये हो गया हमारे सामने प्रीफिक्स और ये हो गया हमारे सामने क्या, सफिक्स, जो आखिर में जुड़ गया है। सर लॉयलिटी की अगर हम बात करते हैं तो लॉयल अपने आप में क्या है, एक मुख्य शब्द है, और इसके साथ ये जो इटी जुड़ा है ये अपने आप में क्या हो गया, सफिक्स हो गया, है ना जी।
आगे देखने की कोशिश करें तो मैनेज हमारे सामने एक खूबसूरत सा शब्द है, मुख्य शब्द है। मेंट इसके साथ जुड़ा है, ये इसका क्या हो गया साहब? सफिक्स हो गया, है कि नहीं? अगर ध्यान से देखेंगे हम, कवर अपने आप में एक मुख्य शब्द है, इसके साथ ये वाई जुड़ा हुआ सफिक्स हो गया, डिस जुड़ा हुआ प्रीफिक्स हो गया, पूर्व पद जिसे कहते हैं। ह्यूमैनिटी की अगर हम बात करते हैं तो ह्यूमन अपने आप में हमारा मुख्य शब्द हो गया और इटी इसके साथ जो जुड़ा है वो क्या हो गया? सफिक्स हो गया। इसका मतलब हमें ये समझ में आ रहा है कि शब्दों के साथ कुछ और भी छोटे छोटे टुकड़े जोड़े जा सकते हैं और उन्हीं टुकड़ों को हम क्या कहते हैं? एफिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? एफिक्स कहते हैं, हाँ या ना? अब थोड़ी सी बात को पीछे लेके चलते हैं। आप जब इन तरह के एग्जाम्पल्स देख रहे थे तो आपको समझ में आया कि ये जो एब्स्ट्रैक्ट Noun है ना, इन एब्स्ट्रैक्ट Noun को बनाने के लिए हमने किसी शब्द के अंत में कुछ जोड़ा। भाई चाइल्ड अपने आप में कॉमन Noun है, हमने इसके अंत में क्या जोड़ दिया? हुड। लाफ अपने आप में एक वर्ब है, इसके अंत में जोड़ दिया टर। कहानी क्या समझ में आ रही है मेरे बच्चों को? कहानी ये समझ में आ रही है कि किसी भी तरह के शब्द के साथ, सुन रहा है ना तू, किसी भी तरह के शब्द के साथ हम लोग जोड़ने का काम करते हैं क्या चीज? सफिक्स। क्या जोड़ने का काम करते हैं? सफिक्स। और ये ऐसे सफिक्स हैं जिनसे हम बनाने का काम करते हैं क्या चीज? आप कहोगे सर एब्स्ट्रैक्ट Noun. और ये क्या बनाने का काम करेंगे बच्चों? एब्स्ट्रैक्ट Noun, ठीक है। इसी को हम हिंदी में कहते हैं भाववाचक संज्ञा। क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा। भाववाचक क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसे महसूस किया जा सकता है, ये एक भाव है, सिर्फ महसूस किया जा सकता है। तो कौन कौन से हैं भाई इसके गंदे बच्चे जिनसे हम एब्स्ट्रैक्ट Noun बना सकते हैं किसी भी शब्द के अंत में? उठा लो भाई यहीं से ही लिस्ट। आपने कहा नेस, हुड, टर, <clears throat> शिप, इटी, टी, सिर्फ Y, T H, H, एंस, एंस, इज्म। बोल, इसको बोलना है, बोलते ही अपने आप ये याद हो जाएंगे, इनमें कोई चीज मुश्किल नहीं है, ठीक है मेरे बच्चों। और अगर किसी बच्चे को चीज मुश्किल लग रही है तो बिल्कुल नहीं डरना, बस एक बात दिमाग में रखना है, कोई भी चीज अगर पहली बार पढ़ते हैं ना तो बड़ी अजीब लगती है। पहली बार कोई भी चीज आप पढ़ोगे ना हमेशा वो चीज अजीब लगेगी, लेकिन अगर उसी चीज को बार बार पढ़ोगे तो वो चीज आपको बहुत अजीज हो जाएगी, आपको महसूस होगा अरे यार ये चीज अब समझ आनी शुरू हुई है, ठीक है। रेड हो गया, ठीक है जी, एशियन, ईशन, शन, आयन, एशियन, ठीक है बच्चों। हमने मेंट उधर लिख दिया है, <clears throat> मेंट नहीं लिखा, लिख देते हैं ठीक है भाई, R Y E R Y G E, ठीक है बेटा। तो ये है हमारे वो सफिक्सेस, ये है हमारे वो सफिक्सेस जिनके आधार पर हम क्या बनाते हैं, जिनके आधार पर हम एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाते हैं, ठीक है। क्या बनाते हैं? जिनके आधार पर हम एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाते हैं, ठीक है, ओके। चलो एक छोटी सी मस्ती करते हैं आपके साथ, है ना, एक छोटी सी प्रैक्टिस करवाते हैं आप सभी के साथ। एब्स्ट्रैक्ट Noun आप लोगों को बनाने हैं। मैं आप सभी के सामने कुछ शब्द लिख रहा हूं बच्चों, ठीक है ना, मैं आप सभी के सामने कुछ शब्द लिख रहा हूं, फटाफट से इनके एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाकर दिखाएंगे। चलो भैया टूट पड़ो फटाफट से, थोड़ी थोड़ी मेहनत करके दिखा दो, ठीक है। <clears throat> चलो भैया इन सभी के जरा एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाकर देखेंगे कि इन सभी के एब्स्ट्रैक्ट Noun एक्चुअल में कैसे बनाए जा सकते हैं, ठीक है बच्चों। सोचो और ध्यान से आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम देखो बच्चों, आप जब इनके एब्स्ट्रैक्ट Noun बना रहे हैं तो एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाने के लिए हम लोगों को सफिक्सेस की जरूरत पड़ेगी, तो भी अभी हमें समझ में आया, बोलो हाँ, ठीक है। अब किसी बच्चे के दिमाग में ये आया होगा कि सर इस सिंग से हम सिंगर बना दे तो क्या बनेगा, तो मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊंगा और इस बात को बड़े अच्छे से ध्यान रखना है मेरे बच्चों। अगर किसी भी वर्ब के साथ, अगर किसी भी वर्ब के साथ ई आर, ओ आर या सिर्फ आर को हम जोड़ने का काम करते हैं, मैंने क्या बोला, अगर किसी भी वर्ब के साथ ई आर, ओ आर या आर को सफिक्स करने का काम करते हैं तो ये मिलकर बनता है क्या, अपने आप में सिर्फ और सिर्फ कॉमन Noun. क्या बनता है बच्चे, ये अपने आप में क्या बनता है, एक कॉमन Noun. जैसे एक छोटा सा उदाहरण लेता हूं, छोटा सा उदाहरण लेता हूं, ध्यान से देख लीजिएगा। अगर मैंने एक्ट के साथ ओ आर जोड़ दिया तो क्या बन गया, एक्टर। आप कहोगे सर एक्टर तो कोई भी हो सकता है, एक्टर तो कोई भी हो सकता है, साधारण नाम है। अगर मैं आपके सामने मेरे बच्चों एक वर्ब लिख रहा हूं टीच, टीच का मतलब पढ़ाना, जैसे ही आपने इसके साथ ई आर जोड़ दिया तो आप कहोगे सर टीचर तो कोई भी हो सकता है, है ना। मैं अगर आपको ये बात कहता हूं कि आज मैं एक टीचर से मिला, टीचर तो कोई भी हो सकता है, है ना, मेरी बात समझे। तो मेरे बच्चों ये बात अपनी ध्यान रखनी है हमें। सर ये अपने आप में क्या बन गया है, एक कॉमन Noun बन गया है। क्या बन गया ये अपने आप में, कॉमन Noun बन गया है, ठीक है ना। तो भैया सिंग से हम लोगों ने क्या बना दिया, हमने इसके साथ जोड़ दिया I N G, ठीक है ना। अब देखो बेटा यही इसी लिस्ट में मेरे भाइयों, इसी लिस्ट में हम लोग किसको जोड़ देंगे? आईएनजी को भी इसी लिस्ट में लिख लेंगे भाई, ठीक है ना। किसी भी वर्ब के साथ आईएनजी जोड़ो, बना दो उसका Noun, क्या फर्क पड़ता है भाई, क्या ही फर्क पड़ता है, ठीक है ना। जैसे किल से हम लोगों ने बना दिया क्या चीज, किलिंग। ड्राइव से हम लोगों ने इस ई को हटाकर क्या बना दिया, आईएनजी। अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि गुरुजी हम प्रीफिक्स या सफिक्स लगाते वक्त कुछ हटा भी सकते हैं क्या? दिमाग में तो सवाल आएगा यार, कमाल है, आप सभी लोग बुद्धिजीवी हैं, आप सभी लोग समझदार हैं, तो कुछ ना कुछ तो दिमाग में आएगा ही ना, सोचोगे तो सही, डेफिनेटली सोचना चाहिए। अब दिमाग में ये सवाल आएगा कि गुरुजी ये जो हटाने वाली कहानी है ये क्या है? आपने हमें बताया प्रीफिक्स जो पहले जुड़ जाएं, सफिक्स आपने हमें बताया जो बाद में जुड़ जाएं। अगर गुरुजी इन जुड़ने की वजह से, अगर मेरे प्यारे से गुरुजी इन जुड़ने की वजह से स्पेलिंग के अंदर कोई छेड़खानी हो जाए, प्रीफिक्स या सफिक्स की वजह से स्पेलिंग के अंदर जो चेंजेस आ जाएं, उसे हम क्या कहेंगे? तो मेरे छोटे भाइयों उस चीज को हम कहते हैं क्या? इनफिक्स। उस चीज को हम क्या कहते हैं? इनफिक्स। क्या कहते हैं? इनका मतलब हो गया इनसाइड। इनका मतलब क्या हो गया? इनसाइड, यानी कि जो स्पेलिंग के अंदर चेंजेस ला दे, क्या कर दे? स्पेलिंग के अंदर चेंजेस ला दे। तो एफिक्सेस तीन तरह के होते हैं, जो पहले जुड़े प्रीफिक्स हुए, आखिर में जुड़े सफिक्स हुए, और कुछ जुड़ने के चक्कर में स्पेलिंग के अंदर छेड़खानी अगर कर दी जाए तो वो कहलाती है हमारी इनफिक्स। ठीक है, फाइन। तो अगर कोई पूछे ये ड्राइविंग में ई कहां गया, आप कहेंगे सर ये तो इनफिक्स है। सेड से बना दिया सैडनेस, रियल से बना दिया रियलिटी। कुछ बच्चों ने ये भी सोचा होगा जी रियलिज्म बना सकते हैं, है? बिल्कुल बना सकते हैं बेटा। रियलिज्म अपने आप में एक फिलोसफी है जिसे हम कहते हैं यथार्थवाद। क्या कहते हैं? जिसे हम हिंदी में कहते हैं यथार्थवाद। पुअर से हमने दो बना दिए सर, एक तो बना दिया पुअरनेस। पुअरनेस का मतलब क्या होता है? लाचारी, ठीक है भाई, हाँ है ना। और एक हमने बना दिया पॉवर्टी। क्या बना दिया? पॉवर्टी, जिसका हिंदी अर्थ निकलता है गरीबी। अब मेरे दिल में एक बात याद आ रही है, क्या याद आ रही है कि गुरुदेव इस पुअर के साथ हमने क्या जोड़ा? टी वाई जोड़ दिया, ठीक है ना। अब टी वाई जोड़ने की वजह से ये वाला जो दूसरे वाला ओ था ये हटकर वीई बन गया। इसको आप क्या कहोगे गुरुजी? ये तो समझ में आ गया कि ये टी वाई अपने आप में सफिक्स है, बोलो हाँ। इस सफिक्स को जुड़ने की वजह से स्पेलिंग के अंदर चेंजेस आ गए। अब इन चेंजेस को हम क्या कहते हैं बताओगे जरा मुझे, याद दिलाओगे? है हाँ, इनफिक्स। ये क्या हो गया? इनफिक्स। एनिमी से हम लोगों ने एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाया। क्या एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाया भाई? एनिमिटी। एनिमी से हमने क्या बनाया? एनिमिटी। एनिमिटी का हिंदी क्या होता है? शत्रुता, दुश्मनी जिसे कहते हैं। कसम छोड़ूंगा नहीं, ठीक है भाई। अब आपने इस ईटी को जैसे ही इसके साथ जोड़ दिया तो इस ई को आपने क्या कर दिया?
इनफिक्स कर दिया। ठीक है बच्चों, हाँ है ना। तो हमें अब ये भी समझ में आ रहा है कि शब्द बनते कैसे हैं, ठीक है ना। स्पेलिंग्स को याद करना बड़ा आसान हो जाएगा। आप किसी भी शब्द को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ते चले जाएं, किसी भी शब्द को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ते चले जाएं। भाई यहां थीफ लिखा है, थीफ से आपने क्या बना लिया? थीविंग, ठीक है। आपने इसी से एक और बना दिया क्या चीज? थीवरी। आपने इसी से एक और बना दिया थेफ्ट। तो इसका मतलब क्या हुआ कि गुरुजी कभी कभी किसी एक ही शब्द का, मैंने क्या कहा, कभी कभी किसी एक ही शब्द का एब्स्ट्रैक्ट Noun एक से ज्यादा भी हो सकता है। बोलो हाँ। थिंक से हम लोगों ने क्या बना दिया बेटा? थिंकिंग बना दिया, है ना। थिंक से हम लोगों ने क्या बना दिया? थॉट बना दिया, ठीक है भाई। लाइव से हमने क्या बना दिया है जी? कुछ बच्चों ने ये सोचा होगा कि गुरुजी लाइव से हम लाइवली बना देते हैं। बेटा इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना, क्योंकि यही बात कुछ बच्चों ने यहां भी सोचा था कि गुरुजी सैड का हम सैडली बना सकते हैं क्या? तो एक बात आपको यहां सीखनी है भाई, क्या किसी भी शब्द के साथ अगर एलवाई आप सफिक्स करते हैं तो या तो वो बनता है एडवर्ब या फिर वो बनता है क्या? एडजेक्टिव। या तो वो बनता है एडवर्ब या फिर वो बनता है क्या? एडजेक्टिव। तो एलवाई अगर सफिक्स किया जा रहा है तो या तो वो बनता है एडवर्ब या फिर वो बनता है क्या? एडजेक्टिव। तो इसका मतलब क्या हुआ? सैडली अपने आप में या तो एडवर्ब या एडजेक्टिव। अभी मैं जानता ही नहीं, मैं क्यों बताऊं, अभी मैं जानता ही नहीं, अभी तो मैं Noun सीख रहा हूं ना आप लोगों के साथ। तो इसका मतलब ये क्या बना मुझे नहीं पता, पर हमें इतना पता है कि ये Noun नहीं है, खत्म। ठीक है बच्चे, तो इसका मतलब लाइफ से हमने क्या बना दिया बेटा? लाइफ से हमने बना दिया लाइफ। लाइफ को महसूस कर सकते हैं, ठीक है ना। डू से हमने क्या बना दिया? डीड। डीड का मतलब होता है कोई भी कागज या कोई भी कर्म। रिपीट से हमने बना दिया रिपीटिशन। सारे बच्चे रिपीटिशन की स्पेलिंग को ध्यान से देखेंगे। कैसे ध्यान से देखने पे समझ में आएगा? हमने इसके साथ जोड़ दिया ईशन, ठीक है, ये तो क्या हो गया? सफिक्स। अब रिपीट की स्पेलिंग में ये गंदा बच्चा ए कहां चला गया? आप कहोगे सर आपने इस ए को हटाया, ये अपने आप में क्या है? इनफिक्स। बात समझ में आ गई? अब धीरे धीरे आपको स्पेलिंग्स से भी प्यार हो जाएगा, है ना। english से तो प्यार है ही, लेकिन स्पेलिंग से खास प्यार हो जाएगा। आपको ये पता चल जाएगा ये शब्द बनते कैसे हैं, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि Noun सारी चीजों की फाउंडेशन रखता है। जिस भाई ने Noun को ठीक से समझा, सब कुछ समझ आ जाना चाहिए, ठीक है भाई। डिसाइड से मेरे बच्चों ने क्या बना दिया भाई? डिसीजन बना दिया, ठीक है ना। तो अब ये समझना आसान है क्या चीज। आप कहोगे सर अब बात समझ में आ गई, शन हमने इसके साथ जोड़ा, ठीक है जी, और यहां से डीई जो हमने गायब कर दिया, इनफिक्स हुआ। एक्ट से हमने क्या बना दिया बेटा? एक्शन बना दिया, बोलो हाँ, ठीक है जी, हाँ या ना, करेक्ट हो गया। तो ये सारे के सारे एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाने का तरीका है, ठीक है ना। अब मेरे बच्चों अगर आपके सामने कोई भी शब्द आ जाता है, अगर आपके सामने कोई भी शब्द आ जाता है, ठीक है, तो आप उस शब्द को बहुत आसानी से छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ सकते हो, ठीक है ना जी, छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ सकते हैं। जरा एक बार इस छोटे से शब्द को टुकड़ों में तोड़कर दिखाएंगे भाई जी, जरा एक बार इस शब्द को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ के दिखाओगे भाई? बताओ बताओ। नाइस, शाबाश। <clears throat> देखो बेटा, इस शब्द को अगर तोड़ना है बिल्कुल आसानी से तोड़ेंगे, ठीक है ना। अगले पेज पर समझाता हूं, ठीक है, आ जाओ। अरे ऐसी कोई चीज ही है नहीं जो english में आप समझ नहीं सकते। यही होगा भाई इसका टुकड़ा है भाई। जब इस व्यू की हम बात करते हैं तो इसको हम कहते हैं a person who loves his appearance. एक ऐसा इंसान जो अपने अपीयरेंस को बड़ा पसंद करता है, जिसे अपनी ड्रेस बहुत अच्छी लगती है, ये तो हो गया वो इंसान, ठीक है ना। बात समझ में आ गया, यानी कि जो पसंद करता है अपनी ड्रेस को या अपने पहनावे को, ठीक है ना जी। बात समझ में आ गई, हाँ है ना। इसी का एक और अर्थ आता है a man who loves another man और वुमेन, वो व्यक्ति जो दूसरे इंसान को प्यार करता है या फिर किसी दूसरी औरत को प्यार करता है, ठीक है, खत्म। अब मेरे बच्चों अभी अभी मैंने आपको बताया कि किसी भी शब्द के साथ टी वाई सफिक्स करते ही ये कैसा बनता है, एब्स्ट्रैक्ट Noun, ठीक है। अब ये चीज आपको नई तरह से सीखनी है कि किसी भी शब्द के साथ एफ यू एल जुड़ने की वजह से क्या बन गया बेटा, एडजेक्टिव बन गया, ठीक है, एडजेक्टिव बन गया। किसी भी शब्द के साथ जब एल वाई हम जोड़ते हैं तो अभी मैंने आपको बताया या तो वो एडजेक्टिव बनता है या वो एडवर्ब बनता है। बोलो हाँ, तो बात समझ में आ गई। तो किसी भी शब्द को आप हल्के में नहीं ले सकते, अब आप किसी भी शब्द को बहुत आसानी से तोड़ सकते हो। मैं आप सभी की छोटी सी प्रैक्टिस के लिए मेरे छोटे भाइयों एक शब्द लिख रहा हूं, डिस्कवरी। आओ एक बार फिर से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले डिस क्या हो गया, प्रीफिक्स, ठीक है ना। डिस का मतलब क्या होता है, डिस का मतलब होता है डाउन, डाउन का मतलब होता है किसी चीज को नेगेटिव बना देना, ठीक है जी, फाइन। कवर का मतलब आप सभी लोग जानते हैं, कवर का मतलब क्या होता है, किसी चीज को ढकना। अरे बोलो हाँ। आर सिर्फ और सिर्फ इस वाई को जोड़ने की वजह से ये क्या बन गया, Noun. यानी कि जब आप किसी ढकी हुई चीज को क्या कर दो, डाउन कर दो या उसके कवर को हटा दो। जब आप किसी चीज के कवर को हटा दो यानी कि उस चीज को लोगों के सामने उजागर कर दो, बन गया क्या, डिस्कवरी। बोलो हाँ, है कि नहीं। english को समझना बहुत आसान है, मेरी बात समझ रहे हैं। लेकिन आपको एक काम और जरूर करना है, क्लास को दोबारा से देखना है। जब आप क्लास को दोबारा से देखते हो तो आपका देखने का तरीका बदलता है। आप सोचते हो अरे यार english ऐसी खूबसूरत थी, कभी सोचा ही नहीं था। टेंशन नहीं लेना, हर चीज खूबसूरती से आपको समझ आएगी। खैर <clears throat> मेरे प्यारे छोटे भाइयों, आप सभी ने यहां पर noun के ये टाइप्स पढ़े, विजिबल कैटेगरी से ये सभी noun पढ़ लिए, ठीक है भाई, हाँ के ना सर। उसके बाद आप लोगों ने फेल्ट ओनली कैटेगरी पढ़ ली, ये शब्द बनते कैसे हैं ये आप लोगों ने सीख लिया, छोटी सी प्रैक्टिस भी कर ली, और आपने इसी तरीके से किसी भी शब्द को टुकड़ों में बांटना भी सीख लिया, ठीक है। अब आओ मेरे दोस्तों असली लड़ाई शुरू करते हैं, यानी कि अब जो हम लड़ाई कर रहे हैं वो है noun की कैटेगराइजेशन। वो क्या है? Noun की कैटेगराइजेशन, यानी कि इन्हीं noun को थोड़ा थोड़ा अलग अलग हिस्सों में हम बांट देते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में हम अब इनको क्या करेंगे, बांटते चलेंगे और इनको अच्छे से डिटेल में पढ़ते हुए चलेंगे। तैयार है मेरे बच्चों? आ जाओ भाई। तो noun की सबसे पहली जो कैटेगरी है, noun की जो सबसे पहली कैटेगरी है, noun को हम दो हिस्सों में बांट लेते हैं, ठीक है ना जी। Noun को हम दो हिस्सों में बांट लेते हैं, ठीक है। एक हमने कहा काउंटेबल noun और एक हम लोगों ने कहा अनकाउंटेबल noun. दो noun होते हैं बच्चों, एक काउंटेबल noun और एक जिसे हम कहते हैं क्या, अनकाउंटेबल noun, ठीक है। एक जिसे हमने कहा क्या चीज, काउंटेबल noun, एक हो गया अनकाउंटेबल noun. अब बच्चों काउंटेबल और अनकाउंटेबल को समझना बहुत आसान है, ठीक है ना। इसको बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके से कंफ्यूज करने के लिए पता नहीं कैसे कैसे कहते हैं कि भाई काउंटेबल जिन्हें गिन सकते हैं, लगता है ना काउंटेबल, तोड़ लो हिस्सों में, काउंटेबल यानी कि जिनके अंदर गिनने की क्षमता हो या फिर जिन्हें गिना जा सकता हो। अनकाउंटेबल तोड़ लो शब्द को हिस्से में, अन का मतलब क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, काउंट जिसे गिनने की बात हो, और एबल का मतलब क्या हो गया, योग्यता, यानी कि जिसमें गिनने की योग्यता ना हो, ठीक है। तो खैर वो एक अलग चीज है बच्चों, फाइन, वो एक अलग चीज है। अब आप लोगों को ये समझना जरूरी है कि शब्द बने कैसे हैं, राइट गाइस। आ जाओ बेटा, अब प्यारी सी बात को आगे समझते हैं। देखो बेटा, जब अनकाउंटेबल noun की या काउंटेबल noun की हम बात करते हैं तो काउंटेबल noun सिर्फ और सिर्फ कहां से निकल कर आए हैं, कॉमन noun से निकल कर आए हैं। और ये ऐसा noun होता है काउंटेबल जिसको हम जब चाहें सिंगुलर से प्लूरल बना सकते हैं। मैंने क्या कहा, सिंगुलर से प्लूरल बना सकते हैं। और इस सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग इस किसी भी शब्द के अंत में एस या ईएस को सफिक्स कर सकते हैं, ठीक है बेटा। अगर आप इसको और आसान भाषा में समझना चाहो तो किसी भी काउंटेबल noun के साथ, लेडीज एंड जेंटलमैन, किसी भी काउंटेबल noun के साथ, मतलब मैं यहां लिख रहा हूं काउंटेबल noun, तो काउंटेबल noun के साथ फूफा जी, यानी कि कौन से फूफा जी, ए या एन, आप इनके साथ यूज कर सकते हैं, इसमें कोई गलती नहीं होती। लेकिन जब अनकाउंटेबल noun की हम बात करते हैं तो अनकाउंटेबल noun अपने आप में कौन-कौन से हो सकते हैं। सबसे पहले मटेरियल noun.
ठीक है जी। फिर दूसरा कौन सा हो गया भाई? एब्स्ट्रैक्ट Noun, ठीक है। दूसरा कौन सा हो गया बेटा जी? एब्स्ट्रैक्ट Noun. और तीसरा कौन सा हो गया जी? प्रॉपर Noun, ठीक है ना जी, फाइन। ये हमारे तीनों के तीनों अनकाउंटेबल Noun कैटेगरी में आते हैं। और जब ये अनकाउंटेबल Noun कैटेगरी में आते हैं तो इनको हम सिर्फ और सिर्फ कैसे यूज कर सकते हैं? सिंगुलर की तरह। हम इनका क्या नहीं बना सकते? हम इनका प्लूरल नहीं बना सकते। प्लूरल नहीं बना सकते तो ये समझ में आया कि इनके साथ हम इनके साथ क्या नहीं कर सकते भाइयों, हम इनके साथ एस या ई एस सफिक्स नहीं कर सकते, ठीक है, हाँ है ना। ये भी हम कहना चाहें तो कह सकते हैं कि किसी भी अनकाउंटेबल Noun के साथ ए या एन का यूज भी नहीं किया जाएगा, ठीक है, बात समझ रहे हैं। अनकाउंटेबल Noun, अब बहुत सारे लोग ना कंफ्यूज हो जाते हैं, कहते हैं प्रॉपर Noun अनकाउंटेबल होता है, क्या कह दिया है तुमने, मेरे दिल में जख्म कर दिए है। लेकिन ग्रामर है, ग्रामर ऐसा मानती है। इसका खास कारण क्या है? इसका खास कारण हमें पता चलेगा जब हम पहुंचेंगे कहां पर? फूफा जी के पास, यानी कि आर्टिकल्स के पास। Noun के बहुत सारे रहस्य, बहुत सारी अनसुलझी बातों को सुलझाने के लिए ही आर्टिकल्स का जन्म हुआ है, ठीक है। ये जो नोवा अवतार है ना parts of speech का, गजब है। इस नोवे अवतार का जो बेटा है डिटर्मिनर्स, उसको देखोगे तो बेहोशी हो जाओगे। लेकिन वो सारी बातें आगे पढ़ेंगे, अभी तुम इधर आओ। मैं अभी आप लोगों के सामने, छोटे भाइयों, मैं आप सभी के सामने कुछ Noun लिखूंगा, काउंटेबल अनकाउंटेबल उनको पहचानने की कोशिश करेंगे। चलिए भाई, कुछ शब्द लिख रहा हूं। Sugar, star, car, <clears throat> vehicle, traffic, Sunday, Karan, patience, childhood, book, wisdom. आप सभी के सामने काफी सारे शब्द लिखे हैं, इनको जरा काउंटेबल अनकाउंटेबल परिवार से जोड़कर देखेंगे हम कि ये काउंटेबल हैं या ये अनकाउंटेबल हैं, ठीक है बच्चों, ये काउंटेबल हैं या ये अनकाउंटेबल हैं। चलिए अब एक एक करके इन्हीं ट्रिक्स को हम यहां लगाएंगे और इनको पहचानेंगे ये क्या है। शुगर मटेरियल Noun है, शुगर का प्लूरल नहीं बना सकते आप, किसी के सामने जाकर ये नहीं कह सकते मुझे शुगर्स दे दो, सामने वाला मुक्का मारेगा, बेहोश कर देगा, तो बेटा शुगर मटेरियल Noun है, अनकाउंटेबल Noun. स्टार अपने आप में क्या है सर? स्टार के साथ आप ए एन लगा सकते हैं, आप वाक्य बना सकते हैं देयर इज अ स्टार, ठीक है। अरे बोलो हाँ। स्टार का आप चाहो तो प्लूरल भी बना सकते हो, मेरी बात समझ रहे बेटा? स्टार को अगर आप चाहो तो प्लूरल भी बना सकते हो, तो स्टार स्टार्स, ठीक है, यानी कि काउंटेबल हो गया, हाँ है ना। कार कार्स काउंटेबल Noun है, प्लूरल बन सकता है। व्हीकल व्हीकल्स काउंटेबल हुआ। ट्रैफिक को देखा नहीं, महसूस किया जा सकता है, ट्रैफिक का प्लूरल नहीं होता, ट्रैफिक का प्लूरल नहीं बनता। आप ये नहीं कह सकते आज बहुत सारा ट्रैफिक्स, आज बहुत सारा ट्रैफिक्स, मैं डर गया, बेहोश हो जाओगे भाई। अनकाउंटेबल, प्लूरल नहीं बनता है। संडे, संडे का प्लूरल संडेज नहीं बनता है भाई, proper noun uncountable. Karan Karans नहीं होता, अनकाउंटेबल। पेशेंस, एन से जुड़ने की वजह से एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाया, अनकाउंटेबल परिवार। हुड जुड़ने की वजह से एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाया, uncountable noun. Book, books, countable noun. Wisdom, डम जुड़ने की वजह से अनकाउंटेबल Noun, एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाया था ना भाई। हील के साथ हमने टीएच को जोड़ा, हेल्थ, अनकाउंटेबल Noun. हेयर, हमेशा याद रखिएगा बच्चों, hair uncountable noun, beauty uncountable noun, work uncountable noun. इनके बारे में कुछ और भी बातें हम आपके साथ करेंगे, लेकिन इस बात के लिए देखते रहिए यो यो gopal verma। आगे हम इसको डिटेल में समझेंगे ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो मेरे प्यारे छोटे भाइयों, काउंटेबल अनकाउंटेबल की इस लंबी चौड़ी कहानी को हमने समझा। हम काउंटेबल अनकाउंटेबल को ऐसा ही मान लेते थे जिसे गिन सकते हैं, जिसे नहीं गिन सकते हैं, राइट, हाँ है ना। अब देखो कुछ बच्चों के दिमाग में ना स्टार को लेकर कंफ्यूजन है। अनकाउंटेबल का मतलब मैंने बताया जिसमें गिने जाने की क्षमता ना हो, ठीक है। लेकिन एक शब्द और है जिसे हम कहते हैं नॉन काउंटेबल। हम्म, इसे हम क्या कहते हैं? Non countable. नॉन काउंटेबल का एग्जैक्टली मतलब क्या होता है? न्यूमेरस। न्यूमेरस का मतलब क्या होता है? अनगिनत, जिनकी संख्या सीमित नहीं है, जिनकी संख्या सीमित नहीं है। मेरी बात समझ रहे हैं? तो जिनकी संख्या सीमित नहीं है इसका मतलब उनके अंदर काउंटेबिलिटी होती है। उनको आप गिनना शुरू करो तो आप उनको चाहो तो गिन सकते हो, लेकिन उनकी काउंटेबिलिटी अनगिनत है। समझ रहे हैं? कार की बात कर लो, बुक की बात कर लो, धरती पर कितनी सारी बुक्स हैं, नॉन काउंटेबिलिटी है, उनको आप चाहो भी तो नहीं गिन सकते भाई, ठीक है, हाँ है ना। चलिए भैया, तो इसको थोड़ा सा समझ के चलना। कुछ बच्चों के दिमाग में ये था सर हम तो स्टार गिन ही नहीं सकते, बहुत सारे हैं, इसको नॉन काउंटेबल कहा जाता है, ठीक है ना। अब देखो ऐसे बात पूरी नहीं होगी भाई हमारी, ऐसे बात हमारी पूरी नहीं होगी। मैं आप सभी के सामने पांच सेंटेंसेस लिख रहा हूं जो आपके एग्जामिनेशन ने आपसे पूछे हैं। चलो अब पता चल जाएगा हम ये सारी कहानी क्यों बता रहे हैं। <clears throat> इन सेंटेंसेस को जरा थोड़ा सा ठीक करने की कोशिश करेंगे और मेहनत करने की कोशिश करना, ठीक है भाई। चलिए मेरे छोटे बच्चों, इन पांचों सवालों को ध्यान से पढ़ें, इन पांचों सवालों को ध्यान से पढ़ें, समझकर मुझे बताएं कि आप इन लिखे हुए पांचों के पांचों सेंटेंसेस में क्या कर सकते हैं, ठीक इन्हें कैसे कर सकते हैं। आपके एग्जामिनेशन में यही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए करिए मेहनत। <clears throat> शाबाश, नाइस। अब देखो मेरे बच्चों, इन सवालों के अंदर एक्चुअल में क्या लॉजिक काम कर रहा है देखते हैं। पहला सवाल, मैं पसंद करता हूं the poetries of John Keats. एक बात बताओ, पोएट के साथ आरवाई जोड़ दिया मेरे भाई, पोएट के साथ आरवाई जोड़ दिया हमने तो ये क्या बन गया? एब्स्ट्रैक्ट Noun. अनकाउंटेबल Noun तो प्लूरल क्यों बन गया भाई? खत्म। Rakhi has good health, Rakhi की अच्छी सेहत है, ठीक है। अब देखो भाई, हील के साथ टीएच जोड़ने की वजह से क्या बना दिया आपने? कहा सर एब्स्ट्रैक्ट Noun, यानी कि अनकाउंटेबल Noun. अनकाउंटेबल Noun के साथ एस या ईएस जुड़ता ही नहीं है, ठीक है ना जी। और Noun से ठीक पहले आया ये गंदा बच्चा कौन है? आप कहोगे सर Noun से ठीक पहले आके उसको जो क्वालिफाई कर दे वो क्या कहलाता है? एडजेक्टिव कहलाता है, है ना। अगले प्रश्न पर आते हैं, you must have a patience for this work. कितना सिंपल क्वेश्चन है, आपके पास होना चाहिए क्या चीज? पेशेंस। भाई पेशेंट के साथ आपने एंस जोड़कर एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाया, अनकाउंटेबल Noun के साथ ए एन यूज ही नहीं होता। लो भाई साहब, रिवर्स फायर कर दिया ये तो है। हमने पहचानना सीखा था अनकाउंटेबल Noun, लेकिन अनकाउंटेबल Noun के साथ ए एन नहीं आता, रिवर्स फायर हो गया, है ना भाई।
ठीक है, आपके पास पेशेंस होनी चाहिए इस काम के लिए। ठीक है भाई, आगे देखते हैं सवाल क्या है। सीन के साथ आर वाई जोड़ दिया है ना भाई साहब, सीन के साथ आर वाई जोड़ा तो आर वाई जुड़ने से एब्स्ट्रैक्ट Noun अनकाउंटेबल परिवार से हो गया, प्लूरल नहीं बनाना था भाई, है कि नहीं। Scenery of Kashmir is vivid, vivid का मतलब है चित्रित, देखोगे ऐसा बन जाएगा दिमाग में चित्र, ठीक है ना। ठीक है, कश्मीर बहुत खूबसूरत है। Rohan found a good friendship in his college, ये सवाल उलझा हुआ है। जैसे ऊपर हमने ये सवाल किया, मेरे बच्चों ने क्या किया, सोचा अरे गुरुजी फ्रेंडशिप के साथ ए को हटा दो। अरे भाई सवाल तो पढ़ो, रोहन ने पाया, क्या पाया, जो उसने पाया वो उससे क्या मिला, जो उसे दिखाई दिया। तो जो उसे अपने कॉलेज में पाया तो क्या पाया, एक अच्छा दोस्त पाया। सर इसको अनकाउंटेबल नहीं, हम इसको बनाएंगे क्या, कॉमन Noun बनाएंगे। अरे हाँ है ना, मेरी बात समझ रहे हैं, ठीक है। अच्छा चलो मैं एक छोटी सी बात बताता हूं, मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। मैंने करियर विल में एक अच्छा दोस्त पाया, फिर से सुनो, मैंने अपने करियर विल में एक अच्छा दोस्त पाया, तो वो दोस्त कौन है, अच्छा दोस्त देख सकता हूं यार, मैं उस दोस्त को आपके सामने ला सकता हूं, विजिबल है, यानी कि क्या हो गया, कॉमन Noun. और कॉमन Noun की वजह से ए बिल्कुल सही जा रहा है, कॉमन Noun काउंटेबल Noun होता है, ए बिल्कुल सही जा रहा है, ठीक है ना। तो कभी-कभी आपके पेपर में इस तरीके से क्वेश्चंस घुमा दिए जाते हैं, ठीक है ना। काउंटेबल अनकाउंटेबल सीखने का फायदा मिल गया, आप इस तरह का क्वेश्चन अब बेहद खूबसूरती से सोल्व कर सकते हैं, ठीक है बच्चों, क्लियर है। चलिए मेरे बच्चों, यहां तक की बात समझ आ गई, ठीक है। अब आप लोगों को सिखाते हैं भाई Noun के एक दूसरे सवाल से कुछ बातें। Noun से एक अगली कैटेगराइजेशन आपसे पेपर में पूछी जाती है, जेंडर, ठीक है। जेंडर का भी सवाल पेपर में पूछा जाता है, तो आप सोचोगे सर जेंडर का सवाल कैसे पूछा जा सकता है। जेंडर की पहले जानकारी ले लेते हैं, फिर सवाल पर लेके चलते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, जेंडर को हम अलग-अलग हिस्सों में बांटेंगे। हम्म? सबसे पहला जो जेंडर है उसे हम कहते हैं मैस्कुलिन जेंडर, ठीक है ना। मैस्कुलिन का मतलब क्या हो गया, एक ऐसा जेंडर जो मेल को प्रदर्शित करे, मेल रिप्रेजेंटिंग। उदाहरण से अगर हम बात कर लें तो जैसे मैंने आप सभी के सामने कहा, boy, man, husband, horse etcetera, ठीक है ना, जो मेल को रिप्रेजेंट करे, मैस्कुलिन को रिप्रेजेंट करे, मर्द को रिप्रेजेंट करे, नर को रिप्रेजेंट करे। फिर इसी के ठीक दूसरी तरफ अगर हम जाते हैं तो हम कहते हैं फेमिनिन। क्या कहते हैं, फेमिनिन, ठीक है। जब हम फेमिनिन की बात करते हैं तो ये किसको प्रदर्शित करता है, फीमेल रिप्रेजेंटिंग।
किसको रिप्रेजेंट करता है ये? फीमेल रिप्रेजेंटिंग, मादा को रिप्रेजेंट करे, यानी कि हमें क्या लिखना होगा? Girl, woman, wife, horse, mare, समझ रहे? तो जो मादा को रिप्रेजेंट करे, प्रदर्शित करे। फिर इसके बाद एक जेंडर आता है हमारा, जिसे हम कहते हैं न्यूटर जेंडर। न्यूटर जेंडर किस चीज का होता है बच्चे? न्यूटर जेंडर होता है नॉन लिविंग का। नॉन लिविंग का मतलब हमें क्या समझ में आता है? जो अपने आप में निर्जीव चीजों का, यानी कि जो ऑब्जेक्ट्स के बारे में बात करें, है ना। अब निर्जीव के लिए अगर हम कहें तो निर्जीव, जैसे मैंने आपके सामने कहा chair, sofa, car, TV etcetera, सब इस कैटेगरी में आ गए। फाइन। फिर असली जो सवाल आता है वो यहां से आता है आप लोगों के लिए। क्या कहा इसे हमने? Common gender. <clears throat> असली सवाल कहां से आता है बच्चे? कॉमन जेंडर से आता है। कॉमन जेंडर से सवाल कई तरह से पूछा जाता है। पहले आप कॉमन जेंडर समझ लो क्या होता है। कॉमन जेंडर की अगर हम बात करें तो कॉमन जेंडर एक ऐसा Noun होता है जिससे हम मैस्कुलिन और फेमिनिन दोनों को प्रदर्शित करते हैं, जिससे हम मैस्कुलिन और फेमिनिन दोनों को प्रदर्शित करते हैं, नर और मादा दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। उदाहरण की अगर हम बात करें तो भैया स्टूडेंट हो गया, टीचर हो गया, डॉक्टर हो गया, घर पे आया हुआ मेहमान हो गया, एटसेट्रा। ठीक है, ये सभी के सभी किस कैटेगरी में आ गए? सामान्य जेंडर है, कॉमन जेंडर है। इससे पता नहीं चलता ये मेल की बात है या फीमेल की बात है। ठीक है, तो मेरे बच्चों इससे आपके कई सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है ना भाई, कॉमन जेंडर से सबसे पहला सवाल तैयार करते हैं, जिस सवाल को हम कहते हैं बेटा क्या चीज? Priority rule. क्या कहते हैं? Priority rule. Priority rule का मतलब क्या हो गया? प्रायोरिटी का मतलब हो गया इंपॉर्टेंस। क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंस। ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंस का मतलब क्या हुआ? आप किस पॉइंट को या किस जेंडर को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हो। अगर आपके पेपर में ये सवाल आता है तो कॉमन जेंडर लिखा हुआ शब्द किसकी बात करना चाहता है, ऐसे नहीं समझोगे, थोड़ा आसान बनाता हूं। मैं आपके सामने पेपर से तीन सवाल पूछे गए हैं, वही लिख रहा हूं, आपको थोड़ा इन पर ध्यान देना है, पहचानना है और फिर मुझे बताना है। ठीक है, चलो चलो आ जाओ बेटा। तो बेटा <clears throat> मैं सवाल लिख रहा हूं, थोड़ा सा इनको आंसर्स बताने की कोशिश करना, ठीक है। <clears throat> A teacher must do his, her, its work sincerely. ठीक है, आपको ये बताना है मेरे बच्चों, यहां पर हिज, हर या इट्स आप किसको निशान लगाएंगे। ठीक है, पेपर में पूछा जाता है।
I met a stranger, stranger का मतलब होता है अजनबी। He, she, it was very sad, वो बहुत उदास था, ठीक है ना। The manager of this bank misuses his, her, its power. मेरे छोटे भाइयों, आप सभी के सामने तीन सवाल लिखे हैं, तीनों क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ें और मुझे बताएं इन तीनों के तीनों लिखे हुए क्वेश्चंस में आखिर क्या गड़बड़ ठीक की जा सकती है, ठीक है। जब आप इस इंपॉर्टेंस की बात करते हैं तो मेरे बच्चों, इंपॉर्टेंस ये कहती है कि अगर आपके सामने कोई भी कॉमन जेंडर लिखा हुआ मिले तो किसी लिखे हुए वाक्य में इसके लिए आप कैसा एटीट्यूड रखेंगे। तो इस इंपॉर्टेंस में हमारी जो पहली प्रायोरिटी रहती है, हमारी पहली इंपॉर्टेंस जो हम देते हैं वो हम मैस्कुलिन की प्रायोरिटी रखते हैं, ठीक है ना। हम क्या रखते हैं? मैस्कुलिन की प्रायोरिटी रखते हैं। अगर हमें ये नहीं मिला तब हम दूसरी प्रायोरिटी पे या तो शी को मार्क कर सकते हैं या फिर इट को मार्क कर सकते हैं, इससे हमें फर्क नहीं पड़ता। हमारी पहली जो प्रायोरिटी है वो मैस्कुलिन प्रायोरिटी है, ठीक है ना। पुरानी किताबों में मैस्कुलिन प्रायोरिटी के अलावा फिर हम इट को देते हैं और उसके बाद शी को देते हैं। कुछ किताबों में मैस्कुलिन प्रायोरिटी के बाद हम शी को मेंशन कर देते हैं या फिर इट को मेंशन कर देते हैं, लेकिन अब जनरलाइज ये कर दिया गया है कि आप मेल प्रायोरिटी रखेंगे और इट को या शी को आप कहीं भी रखे हुए देखें, फर्क नहीं पड़ता। टीचर मस्ट do, teacher को अपना काम अच्छे से करना चाहिए। हमने कॉमन जेंडर लिखा देखा, मेल प्रायोरिटी पर मार्क कर दिया, बाकी पर ignore. I met a stranger, मैं एक अजनबी से मिला, मैं एक अजनबी से मिला। अब इसी के लिए प्रोनाउन यूज किया है कौन सा? मेल प्रायोरिटी पर चला गया, ठीक है। The manager of this bank, इस बैंक का जो मैनेजर है वो मिसयूज करता है। अब देखो मिसयूज एकदम से समझ आ गया, यूज वर्ब के साथ जुड़ता है S I S present indefinite में, मिस किसी भी शब्द को नेगेटिव बनाने का यानी कि दुरुपयोग करता है। मैनेजर है जो इस बैंक का वो दुरुपयोग करता है अपनी पावर को। मैनेजर कॉमन यानी कि कौन सा हो गया? कॉमन जेंडर, मेल प्रायोरिटी, बाकी सब छोड़ दिया। बात समझ आ गई बच्चों? कॉमन जेंडर का पहला सवाल जो आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है, पहला सवाल। अब कॉमन जेंडर के दूसरे सवाल से मिलाता हूं। कॉमन जेंडर का दूसरा सवाल है जिसे हम कहते हैं gender specific. Gender specific, gender specific का मतलब क्या होता है? अगर हमें जेंडर को स्पेसिफाई करना है, खास तरीके से बताना है कि इस जेंडर को मैस्कुलिन में कैसे बताएंगे और फेमिनिन में कैसे बताएंगे, अगर ऐसा सवाल हमसे पूछा जाए, ऐसे नहीं, सवाल को घुमा के पूछते हैं। मैं अगर आपके सामने कुछ शब्द लिख देता हूं, ठीक है ना, आप जरा इन लिखे हुए शब्दों को, आप जरा इन लिखे हुए शब्दों को ध्यान से मेरे छोटे भाइयों देखने की कोशिश करें और मुझे ये बताएं कि इनमें से कौन सा सही है।
मैं आपके सामने जो ये फ्रेजेस लिख रहा हूं दोस्तों, आपको ध्यान से देखना है और बताना है इन लिखे हुए फ्रेजेस में आपके हिसाब से कौन सा सही है और कौन सा सही नहीं है। Gentle woman, lady, gentle lady, lady doctor, lady inspector, lady guest. चलिए ये सवाल हमने लिख लिया है। अब मेरे बच्चों एक बार इन सभी के सभी क्वेश्चंस को आप ध्यान से देखें और बताएं इनमें से आपके मुताबिक कौन सा जेंडर स्पेसिफिक अगर बताया जाए, यानी कि जेंडर को अगर खास बनाकर बताया जाए तो उसका क्या तरीका होगा। ठीक है, चलिए चलिए बताने की कोशिश कीजिएगा। शाबाश। <clears throat> आओ मेरे बच्चों, आओ बच्चों, अब ध्यान से समझते हैं। जब जेंडर स्पेसिफिक बताया जाता है तो इसको समझने के दो तरीके हैं। इस जेंडर स्पेसिफिक को समझने के दो तरीके हैं। कौन से दो तरीके हैं? पहला तरीका तो ये हो गया बच्चों कि अगर आप किसी भी जॉब की बात करते हैं, किसी भी प्रोफेशन की बात करते हैं, किसी भी रैंक की बात करते हैं, किसी भी टाइटल की बात करते हैं, कोई भी पद, कोई भी ओहदा, कोई भी व्यवसाय या कोई भी सम्माननीय पद अगर किसी को देते हैं तो इसको मैस्कुलिन या फेमिनिन बनाने के लिए आप लिखे हुए शब्द से पहले क्या जोड़ देते हैं? मैन। सर अगर फेमिनिन आपको बताना है क्या जोड़ देते हैं? वुमेन। खत्म। टीचर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर हमारे सामने टीचर लिखा है तो टीचर को मैस्कुलिन बनाना है, हमने क्या कह दिया? मैन टीचर। फेमिनिन बनाना है हम लोगों ने क्या कह दिया? वुमेन टीचर, इजी, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर मेरे प्यारे बच्चों हम लोगों को बताना है क्या किसी भी इंसान के फिजिकल अपीयरेंस के आधार पर, किसी भी इंसान के फिजिकल अपीयरेंस के आधार पर अगर उसका जेंडर बताना है, मतलब कोई भी इंसान है, हम अगर उसे देखकर बताएंगे कि ये मैस्कुलिन है या फेमिनिन है, मैंने फिर से कहा अगर हम उसे देखकर बताएंगे कि ये मैस्कुलिन है या फेमिनिन है, हम उसके पद की बात, उसके जॉब, उसके प्रोफेशन की बात नहीं कर रहे हैं। देखकर हमने कहा अरे यार ये तो, तो बेटा इसको बताने का तरीका क्या है? इसको बताने का तरीका है लिखे हुए शब्द से पहले मेल जोड़ दो, और अगर फेमिनिन बनाना है तो लिखे हुए शब्द से पहले फीमेल जोड़ दो। वेरी इजी, वेरी इजी है ना। अब अगर मान लीजिए मैं आपके सामने कहता हूं फ्रेंड, अब फ्रेंड क्या है? फ्रेंड कोई टाइटल, रैंक, पद नहीं है भाई। आपके घर पर कोई दोस्त आया है, आपके घर पर कोई दोस्त आया है, मम्मी आपसे पूछती हैं कौन दोस्त आया है, लड़का या लड़की? क्योंकि आप लोग जानते हैं भाई साहब किसी भी लड़के का कोई फीमेल फ्रेंड घर पर आने की इजाजत नहीं है। हम गांव देहात के लोग हैं, हमारे घर परिवार में इन चीजों को ठीक नहीं माना जाता। तो भाई मेल फ्रेंड या फीमेल फ्रेंड आप लोग कैटेगराइज कर देंगे, इजी हो गया मेरे बच्चों, ठीक है। मेल फ्रेंड और फीमेल फ्रेंड आप कैटेगराइज कर देंगे, ठीक है बच्चों, इजी हो गया, करेक्ट है। तो ये जेंडर स्पेसिफिक का क्वेश्चन कभी-कभी हमारे एग्जाम्स में मिलता है। कैसे मिलता है, आपके सामने खेल शुरू होगा, अब ध्यान से समझिएगा। सोल्जर कॉमन जेंडर है, बिल्कुल सही। सोल्जर एक पद है, मेल लगाना गलत है, ठीक है। मैन पद की वजह से मैन लगाना बिल्कुल सही है। गेस्ट कोई पद नहीं है, सामान्य फिजिकल अपीयरेंस के आधार पर फीमेल लगाना सही है। विजिटर वुमेन के साथ लगाना गलत हो गया। सर ड्रेस, फिजिकल अपीयरेंस के आधार पर ड्रेस को कैटेगराइज किया जाता है, इसलिए फीमेल ड्रेस कह देना सही है। इंस्पेक्टर एक पद है, वुमेन लगा देना सही है। डॉक्टर अपने आप में एक पद है, वुमेन लगाना सही है। जेंटलमैन हम कहते हैं कब? जब हम रिस्पेक्ट से किसी से बात करना चाहते हैं, यानी कि जब रिस्पेक्ट देते हैं, इज्जत करते हैं, यानी कि बोलचाल की भाषा में, ठीक है ना, बोलचाल की भाषा में जब हम किसी को इज्जत देते हैं या किसी को संबोधित करते हैं। एड्रेस का मतलब क्या होता है? संबोधन करना, ठीक है ना, संबोधन करना। आप लोगों की क्लास में भी कभी-कभी मैं यही आप लोगों को बोलता हूं, जेंटलमैन इस बात पर ध्यान दीजिए, यानी कि मैं आपको संबोधित कर रहा हूं, ठीक है। इसी तरीके से जेंटल वुमेन की बात करें तो रिस्पेक्ट या बोलचाल की भाषा में या संबोधित करने के लिए। लेडी अगर हम कहें तो रिस्पेक्ट, संबोधन करने के लिए या बोलचाल की भाषा में हम बोलते हैं, बोलो हाँ, ठीक है। अब आप थोड़ा सा ध्यान से सोच के देखो मेरे बच्चों, क्या ये जो लिखा हुआ है जेंटल लेडी, क्या ये अपने आप में सही है?
क्या ये सही है? आप कहोगे सर जब लेडी हम किसी को बोलचाल की वजह से कहते हैं सम्मान देने के लिए, तो जेंटल लगाकर जरूर से ज्यादा सम्मान, सुपरफ्लॉस हो गया, है ना? क्या हो गया? सुपरफ्लॉस। इसी की वजह से ये क्या हो गया भाई? ये हो गया गलत। ठीक है भाई। अब देखो बच्चों, बोलचाल की भाषा कुछ ऐसी है, बोलने में हम किसी के सामने व्यवहार अगर हम करते हैं, बोलते हैं, तो बोलते हैं हमारा जो बिहेवियर है वो कैसा भी हो सकता है, कैसा भी हो सकता है। कभी कभी हम क्या कहते हैं सर, हम बोलचाल, केवल बोलचाल के रूप में इसका प्रयोग करते हैं, लेकिन लिखित रिटर्न भाषा में इसका बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करते। लेडी डॉक्टर बोलचाल की भाषा में, ठीक है ना, बोलचाल की भाषा की वजह से चल जाता है, लेकिन पेपर तो हमारा लिखित आता है। लेडी इंस्पेक्टर बोलचाल की भाषा में लोग चला लेते हैं, लेकिन रिटर्न भाषा में बिल्कुल भी नहीं। लेडी गेस्ट बोलचाल की भाषा में चलता है, लेकिन बोलचाल की भाषा का मतलब है लिखित भाषा में बिल्कुल गलत है। वुमेन लेक्चरर, लेक्चरर एक पद है, इसलिए वुमेन लगा देना इसके साथ बिल्कुल सही है। तो ये हो गया हमारा कौन सा बाबू, दूसरा सवाल। ठीक है, ये हो गया हमारा दूसरा सवाल जो हमें बताता है जेंडर स्पेसिफिक की जानकारी। ठीक है बेटा, जेंडर स्पेसिफिक कैसे पहचानना है ये मैंने आपको बड़ी खूबसूरती से बता दिया। ठीक है बेटा, जेंडर से अब एक तीसरा सवाल भी पूछा जाता है, जेंडर से एक तीसरा सवाल भी पूछा जाता है, और इस तीसरे सवाल का जवाब देने के लिए मुझे आपके साथ मिलकर थोड़ी सी मेहनत करनी होगी, जिसे हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। क्या कहते हैं बेटा इसको? चलो चलो एक काम करो, सारे बच्चे ना पर्सोनिफिकेशन को याद करो। स्कूल लेवल पर पढ़ा था भाई हमने, हम्म? <clears throat> स्कूल लेवल पर हमने पढ़ा था। पर्सोनिफिकेशन हम कहते किसे हैं? हम्म, पढ़ा था ना भाई, हिंदी लिखता हूं याद आएगा मेरे भाइयों को। इसे हम कहते हैं मानवीकरण। इसे हम क्या कहते हैं? मानवीकरण। मानवीकरण का मतलब क्या हुआ? मानवीकरण का मतलब होता है जब हम किसी को मानव की तरह पेश करते हैं। डेफिनेशन लिख रहा हूं, when a non living thing is described as if a living being. पहले ध्यान से इसको पढ़ के देखो। जब हम किसी निर्जीव वस्तु को, जब हम किसी निर्जीव वस्तु को ऐसे पेश करें कि वो सजीव हो। ध्यान से समझते हैं। कभी-कभी आप अपनी बाइक स्टार्ट करते हो, आपको कहीं जाना है, आप उठे बाहर आए, बाइक स्टार्ट करने लगे, बाइक स्टार्ट नहीं होती। आप बाइक को कहते हो, मैं बाइक कह रहा हूं, वाइफ मत समझ लेना, ठीक है। आप बाइक को कहते हो अबे तू स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है, तो बाइक पलट के जवाब थोड़ी देगी, आज मूड नहीं है बेबी, है होता है नहीं। ठीक, जैसे मान लीजिए मैं अपनी घड़ी देख रहा हूं और घड़ी अचानक से बंद पड़ जाए, मैं घड़ी को मारूंगा एक चांटा और कहूंगा चल क्यों नहीं रही है, क्या घड़ी कहेगी मैं तो नहीं चल रही? हम कभी-कभी नॉन लिविंग थिंग्स को ऐसे पेश करते हैं, निर्जीव वस्तु को ऐसे पेश करते हैं जैसे कि उसमें जीवन है, वो सजीव है। तो मेरे बच्चों कभी-कभी हम लोग ऐसी ही चीजों को ध्यान से देखते हैं तो हमें समझ में आता है क्या, कभी-कभी नॉन लिविंग कैटेगरी के जो Noun है, मैंने क्या कहा, नॉन लिविंग कैटेगरी के जो Noun है, हम इनको भी मैस्कुलिन और इनको भी हम फेमिनिन कैटेगरी में बांट देते हैं। ठीक है, जैसे उदाहरण की बात अगर मैं करता हूं, मैं कुछ शब्द लिख रहा हूं, sun, moon, <clears throat> spring, summer, life, death, river, earth, stone, mountain. इन सभी की अगर हम बात करते हैं तो ये सभी हम लिविंग ही मान लेते हैं और कभी-कभी इनको मैस्कुलिन या फेमिनिन की कैटेगरी में लेके जाते हैं। तो बेटा इनको कैसे पहचाने? इनको पहचानने के लिए हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है। कैसे दिमाग लगाना है, ध्यान से समझना। बेटा जो मैस्कुलिन होते हैं ना, वो जाने जाते हैं किसके लिए? स्ट्रेंथ के लिए, वॉयलेंस के लिए, रूड होते हैं, है ना, रूड होते हैं। अगर आप ध्यान से देखो तो उनका व्यवहार बड़ा कोल्ड होता है। कोल्ड होने का मतलब, मतलब कठोर हो जाते हैं। जितने भी मैस्कुलिन है कठोर हो जाते हैं। कभी पापा के सामने चलता, पापा पापा पैसे दो, मुझे अगले महीने गोवा घूमने जाना है। फिर आप पापा को देखोगे बदलते हुए कि पापा बाप कैसे बनता है, आपको बिल्कुल एग्जैक्टली यहां से पकड़कर उठाया जाएगा और फिर पापा का आपको हाथ नहीं थोड़ा महसूस होगा। कठोर होते हैं, कोल्ड होता है व्यवहार, है कि नहीं? ठीक है भाई। पावर मेरे भाई क्या बात है, है कि नहीं? ठीक है भाई। फेमिनिन की जब हम बात करते हैं तो फेमिनिन किस बात की खूबसूरती, आप कहोगे सर खूबसूरती के लिए जाने जाते हैं, है ना। अगर हम कहें तो इनके अंदर क्या चीज होती है? वार्मथ होती है। वार्मथ का मतलब होता है दया भरा व्यवहार, एक ऐसा व्यवहार जो स्थितियों के अनुसार बड़ा प्यारा हो जाता है, मतलब किसी भी सिचुएशन में अकड़ नहीं होती, प्यारा व्यवहार होता है, वार्मथ होती है। हम्म? अट्रैक्शन भी होता है भाई, है ना। अब लड़के सारे चिढ़ रहे होंगे, कहेंगे गुरुजी हमारे अंदर अट्रैक्शन ही नहीं है। रोड पे खड़े होके एक बार लिफ्ट मांग के देखो, रोड पे खड़े हो जाओ आज ही शाम को और जरा लिफ्ट मांग के देखो, फिर देखना आपके लिए कितनी गाड़ियां रुकती हैं। भाई साहब गाड़ी रुकेगी नहीं, ऊपर से भी जा सकती है, हाँ है ना। अब आप समझ गए भाई साहब, अगर आपकी जगह कोई स्कूटी वाली हो और उसकी स्कूटी थोड़ी सी झुक भी जाए, भाई साहब पचास लोंडे उतर जाएंगे रोड पे, हटो हटो हटो, हम बचाएंगे हम बचाएंगे, ऐ, समझ गए प्यारे। तो बेटा इसको ध्यान से सुनना, फेमिनिन इसी तरह से है, ठीक है ना। फेमिनिन के अंदर क्या होता है, रिप्रोडक्टिव नेचर होता है, ठीक है भाई, ठीक है बेटा। तो ये है हमारे पहचान के छोटे छोटे तरीके। अब ध्यान से देखते हैं मेरे बच्चों, इन सभी लिखे हुए शब्दों को अगर हम मैस्कुलिन या फेमिनिन कैटेगरी में लेकर जाएं तो कैसे। सन को पहचानना है, सर सन धूप खतरनाक होती है भाई साहब, सन के सामने खड़े होकर देखो, पावर के लिए जाना जाता है।
मैस्कुलिन। मून खूबसूरती के लिए जाना जाता है ना, आप अपनी आशिकी का, अपनी महबूबा की तुलना भी अक्सर चांद से करते हैं, हैं? चांद छिपा। स्प्रिंग की अगर बात करते हैं, एक ऐसा मौसम जिसमें प्रकृति से हमें नए नए फूल फल पैदा होते हैं, फेमिनिन। गर्मी का मौसम सर बड़ा कठोर मौसम होता है, मैस्कुलिन। <clears throat> लाइफ बेहद खूबसूरत है, फेमिनिन। डेथ कोल्ड होती है सर, मृत्यु आती है, भावनाएं खत्म, मैस्कुलिन। रिवर जहां जाती है वहां उत्पन्न हो जाती है नई फसलें। अर्थ एक अकेला खूबसूरत प्लेनेट है, खूबसूरती जिसमें जुड़ गई, फेमिनिन कह देंगे, टेंशन खत्म। स्टॉर्म तूफान, वायलेंस के लिए माउंटेन, माउंटेन क्या है? ताकत के लिए मैस्कुलिन, ठीक है ना जी। तो मेरे बच्चों इन सभी की सभी कैटेगरी को हम पर्सोनिफिकेशन कहते हैं, ठीक है ना। अधिकतर इस तरह की पर्सोनिफिकेशन को हम पोएट्री में देखते हैं, ठीक है ना। अधिकतर इसको हम पोएट्री में देखते हैं, वर्सिफिकेशन में भी देख लेते हैं, ठीक है। अब यहां से कभी-कभी एक दिल में सवाल आ जाता है, क्या कि गुरुदेव ये तो नॉन लिविंग आपने बता दिया, हम्म, अब एक बात हमें ये बताओ कि गुरुजी अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स के लिए हम ही, शी या इट किसका यूज करेंगे? फंस गया एक और सवाल, ठीक है ना, फंस गया ना एक और सवाल। तो बेटा कभी-कभी हम एनिमल को भी पर्सोनिफाई कर देते हैं, क्या कर देते हैं? पर्सोनिफाई कर देते हैं, मानवीकरण कर देते हैं। मानवीकरण करने का मतलब क्या होता है? मान लीजिए आपके पास एक छोटी सी है क्या, मियाऊ, मुझे भी लगा दी भाई, ठीक है, आपके पास एक छोटी सी मियाऊ है, ठीक है ना। अगर आप इसको कैट कहते हैं चुपचाप इट लगा दो, ठीक है ना। लेकिन अगर आपने अपनी कैट का नाम रख दिया, आपने अपनी इस कैट का नाम रख दिया और आपने अपने इस कैट का नाम रख दिया मिनी, तो आप इसको क्या कहोगे? शी कह दोगे, बात खत्म। साधारण भाषा में अगर आपके घर पर कोई डॉग है, इट लगाएंगे। अगर आपने उस डॉग का नाम रख दिया, क्या कर दिया? पर्सोनिफाई, तब आप उस डॉग के लिए ही यूज करेंगे, है ना। जैसे हमारे पड़ोस में एक बहुत अच्छे इंसान हैं, उन्होंने अपने घर पर दो कुत्ते पाले हुए हैं। अब मेरे लिए तो वो कुत्ते हैं, एनिमल है, मैं उनको इट कहकर चलाऊंगा भाई साहब। अगर दो हो गए तो दे कहूंगा, लेकिन अगर उनके हिसाब से समझे, उन्होंने भाई साहब अपने दोनों कुत्तों के नाम रखे पड़े हैं, ठीक है ना भाई साहब। एक का नाम जॉन रखा हुआ है, मैं तो पहले दिन डर गया कि जॉन, मैंने सोचा भाई साहब जॉन अब्राहम आएगा ऐसे चौड़ा होके घर से, मैं बाद में पता चला जॉन मैं ऊपर देख रहा हूँ, वो भाई साहब नीचे ऐसे कर रहा, मैं ये जॉन है, ये तो ससुरा कहीं का फोन है। तो बात समझ में आया, जब हम किसी भी एनिमल का नाम रख देते हैं तब हम उसको किस कैटेगरी में लेके जाते हैं, ही या शी। अदरवाइज एनिमल की कैटेगरी में सिर्फ इट ही लगाकर चलाते हैं, ठीक है। तो जेंडर के तीन सवाल बनते हैं बाबू, जेंडर के तीन सवाल बनते हैं, तीनों का ध्यान रखना है। पहला प्रायोरिटी रूल, यही सबसे ज्यादा काम आता है, पेपर थोड़ा मुश्किल होता है तब जेंडर स्पेसिफिक से बात आपकी पूछ ली जाती है। और ये वाला जो सेक्शन है ये बहुत ही कम पूछा जाता है, इसका कोई लेना देना पेपर से रिलेटेड नहीं है, ये आप लोगों को फिर भी पता होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि कभी-कभी बोलचाल में भी ये सवाल फंस जाता है ना। जैसे कभी-कभी तो ना कोई भाई वाक्य बोलता है आज बहुत गर्मी पड़ रहा है, फिर दूसरा कहता है पड़ रहा है, आज बहुत गर्मी पड़ रही है। अब उन दोनों की लड़ाई हो जाती है, गुत्थम गुत्था हो जाते हैं, गर्मी पड़ रहा है या पड़ रही है। आप उस लड़ाई में मत जाना, बस आप इतना ध्यान रखना कि गुरुजी ने हमें बताया है पेपर में कुछ एक सवाल मिल सकता है, अदरवाइज परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है भाई। अब मेरे बच्चों आओ एक अगली कहानी से, Noun से एक अगली कहानी हमसे पूछी जाती है, और Noun की ये जो कहानी है इसे हम कहते हैं Noun के केसेस। हिंदी बता दूं खुश हो जाओगे ना, हिंदी में इसे कहते हैं कारक। सुना तो होगा, सुना नहीं हंड्रेड परसेंट पढ़ा होगा, कर्ता ने कर्म को आहा हो हे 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 पढ़ा है ना, कर्ता ने कर्म को एटसेट्रा, ठीक है। चलो अब इसके लिए हम थोड़ा अंग्रेजी में सीखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले कारक हमारा कौन सा होता है बाबू? सबसे पहले सब्जेक्टिव केस। क्या लिखा मैंने? सब्जेक्टिव केस। यानी कि सब्जेक्टिव केस होता क्या है? सब्जेक्टिव केस हुआ जब हम किसी भी Noun को यूज करते हैं, is used as a subject. Noun को हम कैसे यूज करते हैं बेटा? जब हम Noun को यूज करते हैं एक सब्जेक्ट की तरह, यानी कि कर्ता हिंदी में कहते हैं, ठीक है बच्चे। उदाहरण की तरह लेके चल लेते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आप सभी के सामने लिखा राहुल इनवाइटेड कीर्ति। अब अगर थोड़ी सी बात को ध्यान से समझें, वाक्य में किसने इनवाइट करने का काम किया है? तो आप कहोगे राहुल ने। तो राहुल अपने आप में क्या हो गया? सब्जेक्टिव केस हो गया। इजी है ना बाबू, ठीक है। अब दूसरी बात आ गई कौन सी, जिसे हम कहते हैं भाई ऑब्जेक्टिव केस। क्या कहते हैं भाई? Objective case. ऑब्जेक्टिव केस किसे कहोगे भाई? जब हम किसी भी Noun को प्रयोग करते हैं एज एन ऑब्जेक्ट। जब हम किसी भी Noun का प्रयोग करते हैं कैसे? कर्म की तरह, ऑब्जेक्ट की तरह। अब अगर इस लिखे हुए वाक्य में मैं आपसे पूछ लूं कि बेटा राहुल ने किसे इनवाइट किया, आप कहोगे सर कीर्ति, यानी कि कीर्ति यहां पर क्या हो गया, इस वाक्य का ऑब्जेक्ट हो गया। इसे हम क्या कहेंगे? ऑब्जेक्टिव केस। इसे हम क्या कहेंगे बेटा? ऑब्जेक्टिव केस, ठीक है, ठीक है बेटा। अब देखो हम समझने का काम करेंगे अगले केस को, ठीक है ना। अगला केस कहलाता है क्या? वोकेटिव केस, ठीक है। वोकेटिव केस का हम क्या कहते हैं भाई? वोकेटिव केस का मतलब हम क्या समझते हैं? वोकेटिव केस का मतलब होता है जब हम किसी Noun का प्रयोग करते हैं, noun is used for addressal.
एड्रेस शब्द अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था बच्चों, है ना। तो एड्रेसल का मतलब क्या हो गया? जब हम किसी भी Noun का प्रयोग करते हैं किसके लिए? संबोधन करने के लिए। यानी कि हम जब किसी से बात कर रहे हैं और बात करते हुए उसका नाम ले दें, उसी को हम कहते हैं संबोधन कारक। उदाहरण से समझ आएगा। जैसे अगर मैंने आपको कहा Raj you can go home now. अब बात को ध्यान से समझना, राज तुम अब घर जा सकते हो। अब मेरे बच्चों इस बात को ध्यान से समझेंगे तो समझ आएगा ये जो पूरा का पूरा वाक्य है वो किसको कहा गया है? राज को कहा गया है। यानी कि राज को अगर ये वाक्य हमने कहा है तो इसका मतलब क्या हुआ? राज इस बात को सुनने का काम कर रहा है, हमने उसे संबोधित किया है। इस लिखे वाक्य का सब्जेक्ट नहीं है राज, क्योंकि सब्जेक्ट कौन है? लिखा हुआ यू है। बोलो हाँ, ठीक है। तो जिसको कोई बात कही जाती है उसका नाम ले देना वोकेटिव केस कहलाता है। ठीक है बच्चे। इसके बाद एक अगला केस आता है जिसे हम कहते हैं डेटिव केस। क्या कहते हैं? Dative case. डेटिव केस क्या होता है, इसको ना बड़े छोटे रूप में समझाऊंगा बेटा। डेटिव केस का मतलब हमें समझ में आता है जब हम किसी भी लिखे हुए सेंटेंस में Noun के ऑब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव केस की बात कर रहे हैं, और इस ऑब्जेक्ट का फिर से एक और ऑब्जेक्ट हम लिखने का काम करते हैं, तो इस लिखे हुए ऑब्जेक्ट का एक और ऑब्जेक्ट जब लिखते हैं तो इसी चीज को हम कहते हैं कौन सा केस? डेटिव केस। आप कहोगे सर थोड़ा समझ कम आया, इस बात को थोड़ा प्यार से दोबारा से बताओ, बड़े ध्यान से समझना। देखो मेरे बच्चों, एक वाक्य लिखूंगा फिर खेल समझ में आएगा। मैंने कहा हीना गिव करण अ फ्लावर। बेटा इस लिखे हुए वाक्य को ध्यान से पढ़कर देखें। अब बेटा देखो, इस लिखे हुए वाक्य में हर एक शब्द को प्यार से पहचानो, ठीक है ना। english मुश्किल नहीं है, english को मुश्किल हम बना देते हैं। कैसे बना देते हैं? हम english को समझना ही नहीं चाहते, हम english को समझना नहीं चाहते, और हमारे मन में ये होता है यार बचपन से हिंदी पढ़ी है, अब गुरुजी english को english में पढ़ा रहे हैं, हैं गुरुजी हैं, मतलब हमें ना आगथू कचरा बना दे रहे हैं हम सोच सोच के। english मुश्किल नहीं है, मुझे english पढ़नी है और मैं english पढ़ सकता हूं। अपने दिल में सिर्फ ये दो बातें बोलो, english आसान है, मैं english पढ़ सकता हूं और मैं english सीख सकता हूं। उसके बाद देखो आपका देखने का तरीका बदल जाएगा। जीवन में पहली बार, जीवन में पहली बार जब साइकिल चलाई थी तो मुझे बड़ा डर लगा था, चोट लग जाएगी, गिर जाऊंगा। लेकिन मन में ये दो बात आई, english साइकिल चलाना आसान है, मैं साइकिल चला सकता हूं। मैं साइकिल पर बैठा, गिरा, फिर बैठा, फिर गिरा, धीरे धीरे बैलेंस बनाना सीखा, साइकिल चलानी आ गई। साइकिल से वो सफर स्कूटर पर, स्कूटर से मोटरसाइकिल पर, मोटरसाइकिल से वो सफर गाड़ी पर, और धीरे धीरे देख लो आज कहाँ है।
मेरी यही बात हर किसी पर लागू होती है। आप एक बार कोशिश जरूर करना चाहोगे ना तो आप सीख जाओगे, ठीक है। अब मेरे बच्चों यहां इस लिखे वाक्य में हीना जो है वो क्या है? सब्जेक्टिव केस है, वाक्य का सब्जेक्ट है। हीना ने किसे दिया भाई? करण को। ये सेंटेंस का क्या हो गया? ऑब्जेक्ट, ठीक है बेटा, हाँ है ना। अब इस ऑब्जेक्ट के लिए एक और ऑब्जेक्ट अगर आ गया है तो ये क्या हो गया हमारे सामने? बोलो जरा, ये क्या हो गया हमारे सामने? ये हो गया हमारे सामने ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट। अरे हाँ है ना। तो इस <clears throat> कैटेगरी में मेरे प्यारे बच्चों, इस कैटेगरी में अगर आप ध्यान से समझने का काम करोगे तो ये क्या हो गया? ये हमारे सामने हो गया क्या चीज? ये चीज हो गई हमारे सामने डेटिव केस। ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई भाई? बात समझ में आ गई मेरे बच्चों? बेटा इसकी ना कटिंग करनी है, इसको यहां से रिमूव करना है, इसी चीज को मैं दोबारा से पढ़ाऊंगा, ठीक है। ये वाली एग्जाम्पल गलत हो गया है, इसको कट मारना है। मैं भी हटूंगा यहां से, ठीक है, मैं हटूंगा, दोबारा से आऊंगा, यहां से जोड़ना है। तो आओ बच्चों, अब इसके बाद एक अगला केस है जिसे हम लोग कहते हैं क्या? डेटिव केस, ठीक है, डेटिव केस। जब डेटिव केस की हम बात करते हैं तो ये अपने आप में एक अलग तरह का केस है। कैसे? थोड़ा ध्यान से समझना मेरे छोटे भाइयों। हम लोग ये जानते हैं कि किसी भी लिखे हुए सेंटेंस में एक वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है और उसी को हम क्या कहते हैं? ऑब्जेक्टिव केस। अरे बोलो हाँ, ठीक है ना। अब इसका मतलब क्या हुआ कि अगर किसी भी लिखी हुई वर्ब का जो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, अब इस वर्ब के ऑब्जेक्ट का भी अगर कोई ऑब्जेक्ट लिख दिया जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। क्या कहते हैं इसे हम? Indirect object. तो जो भी हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहलाता है, यही जो Noun है ना, यही जो Noun है, यही Noun का कौन सा केस हो गया? डेटिव केस। इसको थोड़ा एग्जाम्पल से समझेंगे बच्चे, इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल से हम समझेंगे। जैसे मान लीजिए मैं आपके सामने एक उदाहरण लिख रहा हूं, ध्यान से समझने की कोशिश करना। Mohan offered the seat to Geeta. मेरे प्यारे दोस्तों, इस सवाल को ध्यान से समझने की कोशिश करना। अब इस लिखे हुए सवाल में क्या कहानी है भाई? इस लिखे हुए सवाल में क्या कहानी बन गई मेरे बच्चे, ध्यान से समझना। मोहन सेंटेंस का सब्जेक्ट का काम कर रहा है, ठीक है। मोहन ने क्या ऑफर किया, ये इस लिखी हुई वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ठीक है, यानी कि ये ऑब्जेक्टिव केस हो गया। अब इस ऑब्जेक्ट का भी एक ऑब्जेक्ट बनाया है, कौन है? Noun गीता। तो बेटा जी ये हो गया कौन सा हमारे सामने? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। और ऐसा ऑब्जेक्ट जो किसी भी ऑब्जेक्ट के बाद आता है तो उसे हम क्या कहते हैं? Indirect object. तो ऐसे लिखे हुए इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में ही हम इस इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को ही किस नाम से जानते हैं? डेटिव केस के नाम से जानते हैं।
ठीक है बेटा, फाइन, करेक्ट हो गया। हम इस छोटी सी बातचीत को, जो डेटिव केस वाला कॉन्सेप्ट है, हम इस खूबसूरत सी बातचीत को आपके साथ मिलकर वॉइसेस में डिटेल में पढ़ते हैं। एक टॉपिक हम पढ़ते हैं वर्ब बेसिक। वर्ब बेसिक में direct object, indirect object, direct object कितनी तरह का होता है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कितनी तरह का होता है, ठीक है, ये सारा कॉन्सेप्ट हम वर्ब और वॉइसेस वाले टॉपिक में डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, यानी कि अभी हमें इसकी जरूरत नहीं है। चलो आपकी थोड़ी सी मदद कर देता हूं। ठीक है जी, इसकी जरूरत हमें हर जगह पड़ेगी, हर जगह इसकी जरूरत पड़ेगी। इसकी जरूरत हमें सिर्फ और सिर्फ कहां पड़ेगी भैया, नरेशंस, यानी कि नरेशंस के वक्त हम इसको फिर से आपके साथ पढ़ेंगे। इसकी जरूरत हमें पड़ेगी कहां पर भाई, जब हम आप सभी के साथ मिलकर वर्ब बेसिक पढ़ेंगे, और दोस्तों जब हम आपके साथ पढ़कर वॉइसेस, तब हमें इसकी जरूरत पड़ेगी। ठीक है भैया, तो ये दोनों एरियाज को डिटेल में वहां पर भी हम छेड़ेंगे। खैर अब आओ भाई, अब आओ भाई, जो सबसे तगड़ा इनका खिलाड़ी है <clears throat> केसेस में, जो सबसे तगड़ा खिलाड़ी है उसे हम कहते हैं पजेसिव केस। क्या कहते हैं? पजेसिव केस। ये आपके पेपर में सबसे ज्यादा सवाल पूछता है। ठीक है जी, पजेसिव होने का मतलब क्या होता है? कभी कभी हम लोग सुनते हैं ना ये चीज कि आपका कोई अजीज है, आपको कह दे आ, आ, आप बड़े पजेसिव हो जी, आप बड़े पजेसिव हो, आपका दिमाग खराब हो जाता है। पजेसिव होने का मतलब क्या हुआ यार, आप बड़े पजेसिव हो। ठीक है, तो ऐसी कहानी में फंस जाता है, है ना। पजेसिव होने का मतलब बता देता हूं मेरे बच्चों आपको पहले, ठीक है ना। पजेसिव होने का मतलब हमें समझ में आता है कि जो किसी चीज की ऑनरशिप बताए, यानी कि मालिकाना हक बताए, मालिक कौन है, या फिर हो सकता है जो किसी चीज से संबंध बताने का काम करे, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं रिलेशनशिप। ठीक है, उदाहरण से समझना। मैं अगर आपको कहता हूं भाई साहब ये वॉच किस की है, आप कहोगे सर आपकी है। मैं अगर ये कहूं कि ये शर्ट किस की है, आप कहोगे सर आपकी है, मालिकाना हक बता रहे हैं। आप किसी गली में खड़े हुए किसी अंकल से पूछना ये मकान किस का है, तो अंकल बताएंगे बेटे ये मकान तो उस इंसान का है, अधिकार, मालिकाना हक। अगर मैं आपसे पूछूं आप किस के हो, तो आप कहोगे सर मम्मी पापा के, यानी कि आप बता रहे हो क्या, रिलेशन। जब भी आप पोजेशन बताने का काम कर रहे हो तो आपके अर्थ हमेशा का, के, की लेकर चलेंगे। <clears throat> मैं जो भी बोल रहा था ना, आप किस के हो, तो यहां का, के, की का अर्थ जुड़ता है। ठीक है बच्चे, तो चलिए पजेसिव केस से अनगिनत सवाल पूछे जाते हैं। चलिए एक एक करके एक एक सवाल को ध्यान से समझते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, जब पजेसिव केस हम बताते हैं तो मालिकाना हक हो सकता है या किसी से संबंध हो सकता है। ऐसी कैटेगरी में सबसे पहला जो नियम है वो पहला नियम कहता है कि अगर लिविंग कैटेगरी का Noun हमारे सामने आए, लिविंग कैटेगरी का Noun हमारे सामने आए, तो पोजेशन बताने के लिए हम यूज करते हैं अपोस्ट्रोफे एस। क्या यूज करते हैं बाबू? अपोस्ट्रोफे। ये जो छोटा सा कोमा है ना, देखो वैसे तो हम वाक्य के अंदर कोमा लगाते हैं निचली तरफ। कहा? निचली तरफ। लेकिन ये निचली तरफ नहीं है, ये कहां है? ऊपर है। इसको हम कहते हैं एपोस्ट्रोफे। रेज्ड कोमा भी कभी-कभी कह दिया जाता है। रेज्ड का मतलब उठाया हुआ, ठीक है, एपोस्ट्रोफे से कहते हैं। अब इसके ठीक बाद हम लिखने का काम करते हैं किस चीज को बाबू? पोजेशन को। आओ थोड़ा सा आसान बना के समझ लेते हैं इस बात को, ठीक है। लिविंग Noun, जैसे मान लीजिए मैंने आप सभी के सामने लिख दिया कीर्तिज बैग। ध्यान से समझने की कोशिश करना भाई, क्या कहा है यहां पर बाबू? कीर्ति एक इंसान का नाम है, अपोस्ट्रोफी एस सही लगा दिया, अधिकार किस पे बताया है? बैग पर बताया है। <coughs> एक और उदाहरण लेकर चल लेते हैं। हम्म, मैंने आपके सामने लिखा रोहन्स फादर। <clears throat> अब मैंने यहां क्या किया देखो ध्यान से, रोहन एक इंसान का नाम है, एपोस्ट्रोफी एस बिल्कुल ठीक लगा दिया, संबंध किससे बताया? पापा के साथ। इजी हो गया, कोई दिक्कत नहीं, राइट। अब देखो हमेशा एक बात याद रखना, आप जब भी कोई बात कहते हो तो कही हुई बात के ठीक विपरीत अर्थ हमेशा निकलता है। अगर मैं कहता हूं आज बारिश नहीं हुई, तो इसका मतलब दिमाग में यह जाता है, इसका मतलब अच्छा कल बारिश हुई थी। मेरी बात समझ रहे? आप किसी इंसान को जाकर ये कहे आज आप सुंदर लग रहे हो, सामने वाला तुरंत समझ जाएगा अच्छा कल मैं बदसूरत लग रहा था। समझ रहे? जो भी आप किसी को कहते हो ठीक विपरीत उसका एक अर्थ हमेशा निकलता है। अगर आप किसी को कहते हैं मैं तुमसे प्यार करता हूं, सामने वाला तुरंत समझ जाता है कि जिस तरह का प्यार आप मेरे लिए रख रहे हैं अपने दिल में, वैसा प्यार किसी और के लिए, मैं किसी और का नहीं फिलहाल, ठीक है, समझना। तो मेरे बच्चों जब लिविंग के लिए ये Noun बताने का तरीका है, तो मेरे भाइयों अगर हम नॉन लिविंग की बात कर दें तो क्या होगा? अगर मेरे भाइयों हम आपके सामने नॉन लिविंग कैटेगरी के Noun की अगर बात कर दें तो कहानी क्या होगी? आप कहोगे साहब फिर तो कहानी उलट जाएगी, और कहानी अगर उलट गई तो कह कहें कैसे? आप कहेंगे साहब पहले उठा के लेकर आएंगे हम पोजेशन को, पहले उठाकर लाएंगे किसको साहब? पोजेशन को। अपोस्ट्रोफी एस को हटाकर हमने क्या लगा दिया? ऑफ लगा दिया। और इसके बाद हम लिखने का काम करेंगे क्या बाबूजी? हम लिखने का काम करेंगे नॉन लिविंग कैटेगरी का Noun. इजी, ठीक है। चलिए चलिए एक उदाहरण से समझते हैं इस बात को। <clears throat> एक उदाहरण से समझने का काम करते हैं। अगर मान लीजिए मैं आपके सामने लिख दे रहा हूं एक छोटी सी बात, मैंने कहा रूम्स डायमेंशन। अगर मैं आपके सामने लिख रहा हूं रूम्स डायमेंशन, तो आप इसे ठीक कैसे करेंगे? आप कहेंगे सर ये गलत है, नॉन लिविंग का पोजीशन ऐसे नहीं, पहले लाना पड़ेगा हमें डायमेंशन। बोलो हाँ, एपोस्ट्रोफे को हटाकर लिख दिया ऑफ, अब इसके बाद हमने क्या लिख दिया? रूम। ठीक है जी, गलत सही करना, ठीक है भाई।
क्लियर है बेटा? <clears throat> हाँ या ना? ध्यान रखना अब इस चीज का, बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना है। ओके फाइन। चलिए, इनके अंदर फूफा जी <laughs> फूफा जी हमेशा याद आते हैं, ठीक है ना। आर्टिकल्स का भी यूज है, लेकिन वो आर्टिकल्स में सिखाऊंगा, यहाँ आर्टिकल्स का लफड़ा नहीं भैया, ठीक है ना। जब भी पढ़ाई करो, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो, तो हमेशा ये कोशिश करना कि आपका पढ़ने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि आप एक चीज को सॉलिड करते चलो। ऐसे कभी नहीं पढ़ना कि पढ़ Noun रहे हो, आपको आर्टिकल की जितनी जरूरत है बस उतना सा ही उसको समझो। ऐसा नहीं है कि आप पढ़ Noun रहे हो और आर्टिकल का रायता भी उसमें फैला दिया पूरी तरीके से, प्रेपोजिशन का भी उलझन उसमें डाल दी। नहीं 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 नहीं, नहीं सीख पाओगे। सोचो ना, आप कोई ऐसी फिल्म देखने जा रहे हो जिस फिल्म के अंदर कोई कोई एक पर्टिकुलर सीन आपको दिखाया जा रहा है और उसी के साथ साथ आपको 25 और सीन दिखा दिए जाए, आपको क्या समझ ही नहीं आ रहा है ये बताना क्या चाह रहा है, हम फिल्म समझ ही नहीं पा रहे हैं, ये देख क्या रहे हैं, बता क्या रहे हैं, हो क्या रहा है। तो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी तब आएगी, Noun है, Noun पे फोकस करो। इसमें अभी आर्टिकल्स की कमियां हैं, उसको हम ठीक करेंगे जब जब हम आर्टिकल्स पढ़ेंगे, राइट। एक और एग्जांपल ले लेते हैं भाई, ठीक है। जैसे मैंने आपके सामने लिखा बुक्स प्रिंटिंग, कैसे ठीक करेंगे भाई, कैसे ठीक करेंगे भाई? आप कहोगे बिल्कुल गलत है सर, यहां बुक एपोस्ट्रोफेस प्रिंटिंग लिखा है, ठीक करेंगे सर। पहले लाएंगे हम किस चीज को, प्रिंटिंग ऑफ को हमने कर दिया और इधर हमने क्या लिख दिया, इजी, खत्म, <clears throat> फाइन। अब मेरे प्यारे दोस्तों इसका अपना एक छोटा सा नियम आगे लेके चलते हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। पॉजेसिव केस की एक अगली कहानी को हम समझने का काम करते हैं। इस अगली कहानी को कहा जाता है एक्सेप्शन। इस अगली कहानी को कहा जाता है एक्सेप्शन। एक्सेप्शन का मतलब क्या होता है? एक्सेप्शन का मतलब होता है जहां पर हम किसी भी नियम को यूज तो करते हैं लेकिन उसका परिणाम कुछ अलग निकलता है। मैंने क्या कहा, नियम का हम यूज तो करते हैं, किसी भी नियम को किसी सिचुएशन में लगाते हैं, लेकिन उसका परिणाम हटकर होता है, कुछ अलग होता है, उसका रिजल्ट जो है वो कुछ अपवाद होता है, ठीक है ना। अब इस एक्सेप्शन के लिए मैं पहले आप सभी के सामने कुछ एक बातें लिखूंगा, आप पहले उन सभी बातों को ध्यान से पढ़कर देखेंगे दोस्तों। बेटा इन सभी को पहले ध्यान से आप पढ़कर देखेंगे, ठीक है। <clears throat> मेरे प्यारे दोस्तों, मैंने आप सभी के सामने कुछ फ्रेजेस लिखे हैं। आप जब इन फ्रेजेस को ध्यान से देखोगे तो यहाँ एक एक्सेप्शन के नियम पर हम काम करेंगे, ठीक है बच्चों। और हमें कायदे से अगर हम इस नॉन लिविंग वाले एस्पेक्ट को ध्यान से देखें, मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से समझिएगा बच्चों, अगर हम इस नॉन लिविंग वाले एस्पेक्ट को ध्यान से देखें तो हमें ये सभी के सभी फ्रेजेस गलत नजर आते हैं। लेकिन लैंग्वेज में एक बात हमेशा ध्यान रखना, लैंग्वेज में गहराई होती है। कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश अगर आप करोगे तो लैंग्वेज के अंदर बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे एलिमेंट्स जुड़े हुए होते हैं जिनको जितना ध्यान से हम पढ़ेंगे उतना ही ज्यादा वो मजेदार लगता है। मेरे प्यारे छोटे भाइयों, इसी चीज को समझने के लिए आपको एक छोटी सी बात का ध्यान देना होगा और इस छोटी सी बात का अगर हम कॉन्सेप्ट समझें तो इसे हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। क्या कहते हैं इसे हम? इसे हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन याद आया बच्चों? ठीक है, चलिए याद आया, मैं फिर से याद दिलाता हूं। पर्सोनिफिकेशन का मतलब क्या हो गया? मानवीकरण। याद आया भैया? इसी को हम क्या कहते हैं? मानवीकरण। यानी कि जब हम किसी नॉन लिविंग थिंग को, जब हम किसी भी नॉन लिविंग थिंग को लिविंग की तरह डिस्क्राइब करते हैं उसे हम मानवीकरण कहते हैं, पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। अब मेरे बच्चों, कभी-कभी होता कुछ ऐसा है, नियम लिख दूं, है खुश हो जाना है भैया, ठीक है। नियम क्या कहता है बड़े ध्यान से समझना। कभी-कभी हमारे सामने लिखा हुआ Noun कैसा होता है? आप कहोगे सर नॉन लिविंग कैटेगरी का Noun होता है। पहली बात क्या समझ में आई, किस तरह का Noun होता है बेटा? नॉन लिविंग कैटेगरी का Noun होता है, ठीक है। अब इस नॉन लिविंग कैटेगरी के Noun के साथ हम एपोस्ट्रोफी एस को सही मानते हैं। क्यों सही मानते हैं? क्योंकि इसके साथ जो पोजेशन हमें लिखा मिलता है, इसके साथ जो पोजेशन हमें लिखा मिलता है वो पोजेशन किस कैटेगरी का होता है? लिविंग कैटेगरी का पोजेशन होता है। आप कहोगे सर थोड़ी सी बात को ना अच्छे से समझाओ, बात थोड़ी थोड़ी कम समझ आई, आओ समझने की कोशिश करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझना, उसके बाद ये अपने आप ही खेल समझ में आ जाएगा। मैंने आप सभी के सामने एक लिखा जयपुर एपोस्ट्रोफी एस, आगे लिख दिया भाई क्या चीज, जयपुर एपोस्ट्रोफे, और उसके बाद लिख दिया भाई कल्चर, ठीक है। और एक बात मैंने आप सभी के सामने लिख दी क्या चीज, जयपुर एपोस्ट्रोफी एस लेक्स।
इन दोनों बातों को ध्यान से पढ़कर देखना, जयपुर पर फोकस नहीं करना है, आपको फोकस करना है एपोस्ट्रोफ एस लिखने के बाद किस तरह का शब्द लिखा है, ठीक है ना। आप जब दोनों को ध्यान से देखोगे तो समझ आएगा कि गुरुदेव कल्चर जो है ना वो इंसानों की है। कल्चर किसकी है? इंसानों की है। तो इसका मतलब जयपुर के साथ ये एपोस्ट्रोफे लिखा हमने, ये जो कल्चर है वो किस तरह का पोजेशन है? आप कहोगे साहब लिविंग कैटेगरी का पोजेशन है। यानी कि अगर ये एक ऐसा शब्द हम लोगों को लिखा हुआ मिलता है जो इंसानों के द्वारा बनाया हुआ है, या फिर जो इंसानों के बारे में बताता है, या इंसानों की अपनी एक खास पहचान है, ठीक है, तो संस्कृति किसकी होती है? इंसानों की होती है। तो पोजेशन किसका हो गया? लिविंग। तो इस एपोस्ट्रोफे को हम सही मानेंगे, बोलो हाँ। अब अगली अगर हम बात समझते हैं तो यहां लिखा है जयपुर एपोस्ट्रोफेस लेक्स। आप कहोगे सर लेक झील इंसानों का ताल्लुक नहीं है, झील तो अपने आप में भौगोलिक स्थिति है, हुँ? तो इसका मतलब ये पोजेशन नॉन लिविंग है, इसको हमें ठीक करना होगा। कैसे? हम पहले लिखेंगे किस चीज को, लेक्स, एपोस्ट्रोफे को हटाया, ऑफ लगा दिया, और इसके बाद हम लोगों ने किस चीज को लिख दिया भाई, हमने लिख दिया जयपुर को। वेरी इजी, बहुत आसान था, बोलो हाँ। बात समझ में आई? हाँ के ना? इन चीजों को ही आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। चलो मैं आपके सामने फिर से लिखता हूं। मैंने आपके सामने लिखा दिवालीज सेलिब्रेशन एक, और फिर मैंने आपके सामने लिखा दिवालीज नाइट। इन दोनों में से कौन सा सही है कौन सा गलत है, ध्यान से पढ़ने की कोशिश करना। जब आप इसे ध्यान से पढ़ोगे तो दिवाली पर फोकस नहीं करना, पोजेशन किस पर है उस पर आपको फोकस करना है। सेलिब्रेशन कौन करते हैं? इंसान करते हैं, यानी कि तो पर्सोनिफाइड हो गया, यानी कि इस दिवाली का एपोस्ट्रोफे के साथ बिल्कुल सही तालमेल बैठ गया, बोलो हाँ। लेकिन नाइट इंसान से कोई ताल्लुक नहीं, तो ज्योग्राफी की बात हो गई है ना, हमारी अर्थ की सन की सिचुएशन जैसे उसके अकॉर्डिंग है, ठीक है ना, इंसानों ने कुछ नहीं कहा इस बारे में। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसको हम ठीक लिखेंगे क्या कहकर, नाइट ऑफ दिवाली। इजी, बात समझ आ गया बेटा। अब इसी कॉन्सेप्ट को एक्सेप्शन कह दिया जाता है। अब एक्सेप्शन कैसे काम करता है, मैं इधर आप सभी के सामने इसकी छोटी छोटी प्यारी प्यारी बात लिख देता हूं, ठीक है बेटा। फिर हम अपने पिछले क्वेश्चंस पर फोकस करेंगे, ठीक है ना। सबसे पहली बात हमें क्या समझ में आई, सबसे पहली बात हमें समझ में आई कि किसी भी प्लेस के साथ एपोस्ट्रोफेस ठीक माना जाए अगर लिविंग कैटेगरी का पोजेशन देखने को मिले। इस एल का मतलब लिविंग पोजेशन, ठीक है भाई। अगर हम किसी भी मेरे प्यारे बच्चों समय के साथ एपोस्ट्रोफेस लगा सकते हैं अगर इसी के बाद लिविंग कैटेगरी का पोजेशन हो, ठीक है बच्चों, पर्सोनिफिकेशन है ना भाई। अब इसी तरीके से अगर हम कहें हेवनली बॉडी, अगर हम इसी की तरह से कहें हेवनली बॉडी, हेवनली बॉडी का मतलब आकाशीय पिंड, हिंदी में लिख दे रहा हूं भाई आकाशीय पिंड, ठीक है। आकाशीय पिंड का मतलब क्या हो गया भाई? जो आसमान में है, आप कहो प्लैनेट्स हैं, स्टार्स हैं, स्टेरॉइड्स हैं, ठीक है ना, ये जितने भी हैं हमारे क्या सैटेलाइट्स हैं, एस्टेरॉइड्स हैं, ये सब क्या है हमारे आकाशीय पिंड हैं। इन सभी के साथ एपोस्ट्रोफी सही है अगर इनके साथ हम जोड़ते हैं किसको, लिविंग पोजेशन को, ठीक है भाई, बोलो हाँ। और ठीक इसी तरीके से अगर हमारे पास कोई भी ईडियम आती है, ईडियम को हिंदी में हम क्या कहते हैं भाई, अगर कोई भी मुहावरा आता है तो मुहावरे के अंदर भी एपोस्ट्रोफी के बाद पोजेशन कोई भी लिखा हुआ हो सही माना जाता है। मुहावरे का तो आप जानते ही हैं कि मुहावरे का अर्थ जब भी निकालोगे, मुहावरे का अर्थ जब भी निकालोगे तो मुहावरे का अर्थ शब्दों से ताल्लुक नहीं रखता है ना। नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, अर्थ क्या है इसका कि जिस इंसान को काम करना नहीं आता वो इंसान काम के तरीके में गलतियां निकालता है, हुँ? ठीक है। तो आ जाओ बेटा, अब ये है हमारी कॉन्सेप्ट, यानी कि जो एक्सेप्शन का महीन और गहरा राज है, ठीक है। अब इन सवालों पर थोड़ी सी आप और मैं मिलकर मेहनत करते हैं बेटा, हम्म, ध्यान से समझो। कल्चर इंसानों की है, अपोस्ट्रोफे सही है। पॉपुलेशन इंसानों की है, अपोस्ट्रोफे सही है। लैंड इंसान से ताल्लुक नहीं रखती, ज्योग्राफी की कहानी है, इसको हम ठीक करेंगे क्या कर, लैंड ऑफ इंडिया, ठीक है बेटा, करेक्ट हो गया। आगे देखते हैं हॉलीडेज, छुट्टियां कौन बनाता है, इंसान बनाता है, छुट्टियां इंसान बनाता है, तो भाई साहब बिल्कुल सही जा रहा है। खूबसूरती इंसान ही पहचान सकते हैं, इंसानों के पास ये गुण है, खूबसूरती की बात करें। पर्सोनिफिकेशन बिल्कुल सही है। ग्रेविटी, अरे साहब ग्रेविटी तो ज्योग्राफी की टर्म होगी, इसलिए क्या कहेंगे, ग्रेविटी ऑफ सन, ठीक है। हाँ, आर्टिकल लगेगा या नहीं लगेगा इस कहानी को हम पूरा करेंगे जब जब हम आपके साथ आर्टिकल्स पढ़ेंगे, तो तब तक के लिए देखते रहिए सामने, ठीक है। आगे लिखा है एट अ स्टोन्स थ्रो, यानी कि कोई चीज क्या है, बहुत नजदीक होना, ठीक है ना, ठीक है ना, ज्यादा दूरी पर ना होना, बिल्कुल सही ईडियम है। एट आर्म्स लेंथ, कोई चीज बिल्कुल नजदीक होना, ये भी अपने आप में सही हो गया। अब आता है क्राउन्स ऑर्डर। बाबू ऑर्डर को देता है, इंसान देते हैं, सही जा रहा है। सर गोल्ड की बात करें तो क्या हुआ, गोल्ड लिविंग से कोई ताल्लुक नहीं रखता, इसीलिए आप इसको ठीक कैसे करेंगे, आप कहेंगे गोल्ड ऑफ क्राउन। अब यहां द लगेगा या नहीं हम बात करेंगे आर्टिकल्स में, ठीक है ना। कोर्ट्स डिसीजन, डिसीजन इंसान लेते हैं, अपोस्ट्रोफे सही है। लोकेशन ताल्लुक नहीं है, इसको हम ठीक करेंगे क्या, लोकेशन ऑफ कोर्ट, ठीक है बेटा, फाइन। तो ऐसे कभी-कभी हम लोगों को सवाल नॉन लिविंग के पोजीशन में भी पूछ लिए जाते हैं, जिसका कारण है पर्सोनिफिकेशन। और पर्सोनिफिकेशन का मतलब क्या हुआ, जो पोजेशन है वो लिविंग कैटेगरी का है, ठीक है बच्चों। यहां तक की बात क्लियर हो गई, ठीक है बच्चों, यहां तक की बात क्लियर होगी अच्छे से। चलिए अब थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं इसी प्यारी सी खूबसूरत सी बातचीत को। मेरे भाइयों अब पॉजेसिव केस को हम सीखने की कोशिश करेंगे साउंड के बेसिस पर। हम्म? <clears throat> पजेसिव केस को अब हम सीखने की कोशिश करेंगे किसके बेसिस पर बेटा? साउंड के बेसिस पर। थोड़ा ध्यान से देखते चलेंगे, समझते चलेंगे। हम्म? साउंड के बेसिस पर इसके दो प्यारे नियम बनते हैं। पहला नियम कहता है क्या चीज कि अगर हम मान लो मेरे बच्चों किसी भी noun के साथ, चाहे वो noun सिंगुलर हो, सिंगुलर का मतलब क्या हुआ? एक वचन। सिंगुलर का क्या मतलब हुआ? एक वचन, यानी कि जो संख्या में एक है, और चाहे यही लिखा हुआ noun प्लूरल हो, प्लूरल का मतलब क्या हुआ भाई? बहुवचन। अब बहुवचन का मतलब क्या हुआ? जिसकी संख्या एक से ज्यादा है। अगर इस लिखे हुए noun के साथ, अगर इस लिखे हुए noun के साथ कौन सी साउंड, आप कहोगे सर एस की साउंड, एस की साउंड का मतलब क्या हुआ? स, श, ठीक है बेटा। अगर हमें श की साउंड आती है इस noun के अंत में, तब हम क्या करते हैं? अगर साउंड नहीं आए, पहले एक काम करते हैं, नहीं से बात करते हैं। अगर एस की साउंड नहीं आए तो हम एपोस्ट्रोफी एस लगाकर पोजेशन मेंशन कर देते हैं। हम्म, आओ इसका खूबसूरत उदाहरण देखते हैं क्या कहता है। देखो बच्चों, जैसे मान लीजिए मैंने आप सभी के सामने लिखा एक छोटा सा खूबसूरत सा एग्जाम्पल, मैंने कहा चिल्ड्रन एपोस्ट्रोफी एस और उसके बाद मैंने लिख दिया पार्क। ध्यान से देखो मेरे बच्चे क्या लिखा है, ठीक है। चाइल्ड सिंगुलर होता है, चिल्ड्रन प्लूरल होता है, है ना। जब चिल्ड्रन हमने बोलकर देखा तो आखिर में किसकी साउंड आई? न की साउंड आई, ठीक है। आखिर में एस साउंड नहीं है, इसीलिए इस एपोस्ट्रोफी एस को हमने लगाकर बच्चों का पार्क बिल्कुल सही कह दिया, ठीक है। बच्चों का पार्क बिल्कुल सही कह दिया, बोलो हाँ, ठीक है जी। अच्छा भाई, अगर हम देखें ध्यान से, एक शब्द है पीपल। आप सभी बच्चों को ये पता होगा कि पीपल अपने आप में हमेशा प्लूरल ही यूज होता है, ठीक है भाई। तो पीपल को जब हमने बोला ल की साउंड आई, ठीक है, ल की साउंड आ रही है यानी कि एस साउंड नहीं, तो इस एपोस्ट्रोफी एस को सही माना, आगे जो भी लिखा वो सही है, करेक्ट हो गया बच्चा, करेक्ट हो गया। अब थोड़ी देर पहले एक बात मैंने आप बताई थी बेटा कि जो भी हम कहते हैं उसके ठीक विपरीत भी एक छोटा सा नियम बनता है, यानी कि अगर बाबूजी इस बात के ही ठीक विपरीत हम सोचें, क्या सोचें, लिखा हुआ कोई भी noun, मैंने क्या कहा, लिखा हुआ कोई भी noun, चाहे वो लिखा हुआ noun सिंगुलर हो, चाहे वो लिखा हुआ noun प्लूरल हो, अगर इस लिखे हुए noun के अंत में कौन सी साउंड अब की बार आए, एस साउंड, कौन सी साउंड इसके अंत में आए, एस की साउंड अगर इसके अंत में आए तो हम क्या करेंगे, आप कहोगे सर जब एस की साउंड यहां है तो एपोस्ट्रोफे एस के हम लोग खिलाफ हो जाएंगे। कैसे खिलाफ हो जाएंगे गुरुजी, ध्यान से समझ लो इस बात को। स की साउंड यहां है, अपोस्ट्रोफे के बाद एस लगाने की वजह से स की साउंड वहां हो गई, तो इस डबल एस की साउंड को हम खत्म कर देंगे और हम इसके बाद सिर्फ और सिर्फ क्या लिख देंगे, पोजेशन लिख देंगे। क्या लिख देंगे बाबू, हम सिर्फ और सिर्फ इसके बाद पोजेशन लिख देंगे, खत्म। अब थोड़ा सा कंसंट्रेट करते हैं एग्जाम्पल पर, ध्यान से देखना। अगर मान लीजिए दोस्तों मैंने आप सभी के सामने एक छोटी सी बात लिखी, ऑब्जर्व करने की कोशिश कीजिएगा। मैंने आप सभी के सामने लिखा बॉयज, ठीक है, हॉस्टल, तो क्या ये सही लिखा है बताओ जरा। आप कहोगे सर मामले में गड़बड़ है। क्या गड़बड़ है मामले में? आप कहोगे गुरुदेव बॉयज के अंत में स की ध्वनि है, बोलो हाँ। अपोस्ट्रोफी के बाद अगर ऐसा हम लगाते हैं तो ये क्या हो गया, स की ध्वनि बार बार आ रही है, है ना। और ऐसा लग रहा है जैसे मैं पढ़ रहा हूं इसको तो बॉयज हॉस्टल, है ना। और इस एस के बाद इस एस की साउंड को अगर हम ध्यान से समझें तो ये कौन सी आती है, हिसिंग साउंड। ऐसा लगता है जैसे किसी सांप की आवाज आ रही है, बॉयज साउंड, है ना, बॉयज, ये जो ये सांप की आवाज है, ये वो वाली आवाज मत सोचना जो बचपन में मम्मी निकालती थी, याद आ रहा है, वो वाली आवाज, सब सब कुछ बह जाता था। तो इसी वजह से मेरे बच्चे ग्रामेटिकली हम इसको कहते हैं क्या कि बॉयज, ये प्लूरल एस की साउंड दे ही रहा है तो इस साउंड को हम बिना अपोस्ट्रोफी के चलाएंगे। लॉजिक समझ आ गया बेटा, हाँ है ना। अच्छा देखो पेपर का एक सवाल आपके सामने लिख रहा हूं, पेपर का एक सवाल लिख रहा हूं, थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश करना, ठीक है। क्या ये सही है, क्या ये सही है, क्या ये सही है? इन तीनों में से कौन सा सही जवाब है? इन तीनों में से कौन सा सही जवाब है बताएं। चलिए बच्चों आओ बच्चों थोड़ा आगे चलते हैं। आप इस चीज को अगर ध्यान से देखोगे तो आपको एक चीज समझ में आएगी, सर एक कैंडिडेट की लिस्ट नहीं हो सकती, लिस्ट तब बनती है जब एक से ज्यादा कोई भी चीज लिखने का प्रयास किया जाए, तो ये हो गया गलत। यहां पर अगर हम इसको पढ़ते हैं तो क्या हो गई, हिसिंग साउंड, ये हो गया गलत। तो बहुत सारे कैंडिडेट की लिस्ट, करेक्ट हो गया बेटा, करेक्ट हो गया, इजी हो गया अब, फाइन, अब क्लियर है बेटा, ठीक है। तो इसका हमें अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। साउंड के बेसिस पर हमें इसका अच्छे से ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है बेटा। चलिए अब थोड़ी सी बात को और आगे लेके चलते हैं। अभी पॉजेसिव केस ही समझना है, पॉजेसिव केस से बहुत सारे सवाल आपके पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। मैं आपके सामने एक सवाल लिख रहा हूं, राहुल।
father's friend has gone to Canada. वाक्य को ध्यान से पढ़कर देखें। आप जब इस लिखे हुए वाक्य को ध्यान से पढ़ेंगे तो आप एक बार इस चीज को समझने की कोशिश करना कि आखिर कनाडा गया कौन है। सवाल उठेगा दिमाग में, आखिर कनाडा गया कौन है। गणित बहुत खूबसूरत विद्या है। गणित ने हमें सिखाया ए बराबर है बी के, बी बराबर है सी के, ए बराबर है बी और बी बराबर है सी के। तो गणित हमें कहता है कि इस हिसाब से ए बराबर है सी के, बोलो हाँ ठीक है ना। गणित हमें कहता है कि इस हिसाब से ए बराबर है सी के, वेरी सिंपल। अब मेरे बच्चे इसी नियम को, छोटे भाइयों, अगर इसी नियम को हम इस सेंटेंस में ध्यान से देखें, यहां पर राहुल का पोजेशन है पापा पर, पापा का पोजेशन है फ्रेंड पर, तो कहीं ऐसा तो नहीं हम राहुल का पोजेशन फ्रेंड पर बता गए, हो सकता है। अब दिमाग में एक सवाल आपके उठेगा, क्या उठेगा सवाल कि कनाडा जाने वाला कौन है? राहुल है, राहुल के पापा है, ठीक है, या राहुल के पापा के फ्रेंड है, या राहुल के फ्रेंड है, राहुल के पापा। भाई कंफ्यूज हो गया, मैं परेशान हो गया, आखिर गया तो गया कौन। मेरे बच्चों एक बात हमेशा याद रखना, लैंग्वेज सीखने का फायदा क्या है? लैंग्वेज सीखने का फायदा सिर्फ यही है कि हम जो कहना चाहते हैं सामने वाला वही समझे, हम जो कहना चाहते हैं सामने वाला ही वही समझे। अगर सामने वाला वो बात ही नहीं समझ पाया तो फिर ग्रामर सीखने का फायदा नहीं। मेरी बात समझ रहे हैं? मेरे दोस्त ने मुझे कहा मेरी पत्नी ने मुझे रोते हुए उठाया। मेरे दोस्त ने मुझे कहा मेरी पत्नी ने मुझे रोते हुए उठाया। मैं आज तक नहीं समझ पाया रो कौन रहा था, मेरा दोस्त या उसकी पत्नी। आप समझ रहे? फिर से बोलूं, मेरे दोस्त ने मुझे आके बताया मेरी पत्नी ने मुझे रोते हुए उठाया। रो कौन रहा था आज तक नहीं समझ में आया, पति या मेरा दोस्त। लैंग्वेज में इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आपको ये ग्रामर की क्लास बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मेरे दोस्तों इस कंफ्यूजन को दूर करने का वक्त आ गया है। हुँ? इस कंफ्यूजन को दूर करने का वक्त आ गया है। हम इस चीज को कहते हैं दोस्तों सीक्वेंशियल पोजेशन, ठीक है। और ऐसा सीक्वेंशियल पोजेशन हमेशा अवॉइड करना है हमें, और हमें क्या कहना है, अवॉइड द सीक्वेंशियल पोजेशन, ठीक है बाबू। हमें ऐसे सीक्वेंशियल पोजेशन को हमेशा अवॉइड करना है जो कैसे लिखा जाता है, किसी भी एक Noun के साथ अपोस्ट्रोफेस लगाकर, फिर दूसरे Noun के साथ फिर अपोस्ट्रोफेस लगाकर, और उसके बाद हम मेंशन करते हैं क्या चीज, पोजेशन। तो इस चीज को ठीक कैसे किया जा सकता है बाबू? इस चीज को ठीक इस तरीके से किया जा सकता है कि सबसे पहले आप लिख डालेंगे किस चीज को, पोजेशन को। किस चीज को लिख डालेंगे, पोजेशन को। इस एपोस्ट्रोफी एस को आपने हटाया, इसकी जगह लगा दिया ऑफ, ठीक है। अब हमारे पास बचा क्या है, हमारे पास बचा है सिर्फ इतना सा खूबसूरत सा फ्रेज। इसके पास तो है ही एक अपोस्ट्रोफी, तो इसको क्या दिक्कत है भाई, ठीक हो गया।
ठीक हो गया, बोलो हाँ, ठीक है। तो हम इस चीज को गलत करते हैं और इसे हम ठीक करते हैं। तो बेटा इसको ठीक अगर करना है, पहले फ्रेंड को लेकर आओ, आया, इस एपोस्ट्रोफी को हटाकर हमने ऑफ लगाया, खत्म हो गई बातचीत। अब हमारे पास यही बचा है तो इसको हमने एज इट इज लिख दिया, राहुल एपोस्ट्रोफी एस, और उसके बाद क्या लिख दिया, फादर, आगे हमने लिख दिया हैज गोन टू कनाडा। ठीक है जी, खत्म। ओके, बात समझ में आ गई। तो गया कौन है आखिर, फ्रेंड गया है, और फ्रेंड कौन है, राहुल के पापा का। ठीक है, ओके। चलो बेटा इसी को एक बार फिर से समझते हैं, इसी को एक बार फिर से समझते हैं। छोटा सा सवाल मैं आप सभी को दे रहा हूं इसी नियम के आधार पर। ठीक है जी, Kiran's dog's leg was stuck in a, तो आप इसको ठीक करके मुझे बताइएगा। ठीक है, आप इसको ठीक करके मुझे बताइएगा। ठीक है बेटा, ठीक करना बिल्कुल आसान है। कैसे ठीक करेंगे दोस्तों हम हम इसको ठीक कैसे करेंगे, पहले मेंशन करेंगे। ठीक है, ओके, इस एपोस्ट्रोफी को हमने ठीक कर दिया और भैया इसको हमने ठीक कर दिया, क्या कहकर, ये जो भी कुछ लिखा है खत्म। ओके, तो सीक्वेंशियल पोजेशन को हम हमेशा गलत मानते हैं क्योंकि लैंग्वेज में अगर एम्बिग्विटी आ जाए, लैंग्वेज में अगर एक ही बात के एक से ज्यादा अर्थ निकल जाएं, तो यानी कि कहीं ना कहीं ग्रामर की गलती है, कहीं ना कहीं व्याकरण गलत है। ठीक है, और हम व्याकरण को ठीक करके ही मानेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। आ जाओ बच्चों, अब एक अगली बात को समझते हैं। मैं आप सभी के सामने कुछ प्यारे प्यारे वाक्य लिख रहा हूं, आप थोड़ा सा इन पर दिमाग लगाइएगा। ठीक है, <clears throat> मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके सामने तीन वाक्य लिख चुका हूं। इन तीनों वाक्यों में आपको बताना है कि अपोस्ट्रोफी आप कहां पर लगाना ठीक मानेंगे, अपोस्ट्रोफी एस आप कहां पर लिखना ठीक मानेंगे। पहले एक बार इन सभी लिखे हुए वाक्यों को ध्यान से पढ़ने की कोशिश करें। हम्म? पहले इन सभी लिखे हुए वाक्यों को ध्यान से पढ़ने की कोशिश करें, ठीक है? ओके बेटा, शाबाश, ग्रेट, वेरी गुड। आओ मेरे दोस्तों, अब इसी बातचीत को अगर ध्यान से हमने समझ लिया है तो इसके पीछे एक प्यारा खूबसूरत सा नियम है। प्यारा खूबसूरत सा नियम क्या है बेटा? प्यारा खूबसूरत सा नियम है कंपाउंड Noun. अरे वाह जी वाह, धीरे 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 Noun तगड़ा होता जा रहा है ना। <laughs> Noun तगड़ा नहीं हो रहा है, हमारी Noun की समझ अच्छी हो रही है। आप में से बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे अरे Noun इतना बड़ा है, हैं? हमने तो सोचा था कि Noun सिंगुलर प्लूरल हो गया और खत्म हो गया। नहीं बच्चों, कभी भी एक बात महसूस करके देखना, हमारी कमजोरी जब भी हम पकड़ने की कोशिश करें तो हमारी कमजोरी हमेशा बेसिक से ही होती है। आप कोई भी चीज पढ़ रहे हो, मैथ्स पढ़ रहे हो, रीजनिंग पढ़ रहे हो, जीएस पढ़ रहे हो, हमारी हमेशा एक ही वजह से कमजोरी बनती है इन चीजों में, जब हम अपने बेसिक्स अच्छे से नहीं पढ़ कर आते। Noun ठीक से नहीं पढ़ा, प्रोनाउन बर्बाद, प्रोनाउन ठीक से नहीं पढ़ा, फिर एडजेक्टिव बर्बाद, और वही जो शुरू में आपको बताया था सीक्वेंस, सारा बर्बाद होता चला जाता है। इसलिए ओपन योर थिंकिंग, अच्छे से चीजों को समझने की कोशिश करना है। हम्म? कंपाउंड Noun होता क्या है बाबू, पहले ये समझना। कभी-कभी हम लोग एक नहीं एक से ज्यादा शब्दों को आपस में मिलाते हैं, एक नहीं एक से ज्यादा शब्दों को आपस में मिलाते हैं, और जब हम इनको आपस में मिलाते हैं तो या तो ये एक नया शब्द बनाते हैं, मैंने क्या कहा, या तो ये एक नया शब्द बनाते हैं या फिर ये एक नया अर्थ बनाते हैं। या तो ये एक नया शब्द बनाते हैं या फिर ये क्या बनाते हैं, एक नया अर्थ बनाते हैं। मैंने फिर से कहा, या तो एक नया शब्द बनाते हैं या फिर ये एक नया अर्थ बनाते हैं। जैसे चलो अच्छे से समझेंगे बाबू, एग्जाम्पल मैंने आप सभी के सामने लिखा ब्रदर इन लॉ, <clears throat> इसका क्या अर्थ हो सकता है? ब्रदर का हिंदी मैंने लिखा भाई, इनकी हिंदी लिखी में, लॉ का मतलब लिख दिया मैंने कानून, तो इसका अर्थ क्या हुआ? भाई में कानून। क्या इसका ये अर्थ है?
क्या इसका ये अर्थ है भाई में कानून? बताओ जरा। आप कहोगे नहीं सर, भाई में कानून का इसका कोई अर्थ नहीं है। ठीक है, मेरी बात समझ रहे हैं? अरे हाँ है ना, मेरी बात समझ रहे हैं बेटा? तो हमें ये समझ में आया बाबू कि हम इस तरीके की कहानी को अगर ध्यान से देखेंगे तो हमें समझ में आया कि गुरुजी ऐसा तो कोई भी अर्थ नहीं है। जब इन तीनों के तीनों शब्दों को इकट्ठे मिलाया हमने तब हमें इसका अर्थ समझ में आया क्या चीज। ठीक है भाई, बोलो हाँ। अब ऐसी सिचुएशन में अगर हमें इसका पजेसिव केस बनाना है, अगर ऐसी सिचुएशन में हमें इसका पजेसिव केस बनाना है तो पजेसिव केस के लिए अपोस्ट्रोफी कहां लगाएंगे? हम अपोस्ट्रोफी हमेशा लगाने की कोशिश करेंगे at the last word of a compound noun. जो भी हमारा कंपाउंड Noun होता है हम अपोस्ट्रोफी एस बिल्कुल आखिरी अक्षर के ऊपर लगाते हैं। ठीक है ना। अब अगर मेरे प्यारे दोस्तों यही चीज सवाल की तरह आपसे मैं पूछ लूं, और मैं अगर सवाल की तरह आपसे सवाल पूछता हूं, ठीक है ना, यानी कि जो परीक्षा ने आपसे पूछा है, अब इस लिखे हुए सवाल में अपोस्ट्रोफी कहां लगाएंगे? My brother in law car was parked here. आप इसके लिए इस कंपाउंड के आखिरी शब्द पर अपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, मेरे साले की कार। ये क्या है? पोजेशन है। ठीक है, ये क्या है? पोजेशन है। ठीक है, तो नियम क्या है एक बार फिर से समझेंगे। हम अपोस्ट्रोफी एस कहां लगाएंगे? जो भी कंपाउंड Noun है उसके आखिरी शब्द के साथ। कहां लगाएंगे? आखिरी शब्द के साथ। तो बाबू इन तीनों क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़कर देखेंगे हम। क्या करेंगे अब हम आखिरी शब्द के साथ अपोस्ट्रोफी लगाएंगे। तो कौन सा सही होगा? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एक पद है आखिरी शब्द के साथ, और ये हो गया इसका पोजेशन। ठीक है, जनरल मैनेजर आखिरी शब्द के साथ अपोस्ट्रोफी लगाएंगे और ये क्या हो गया? पोजेशन। ठीक है, आखिरी शब्द के साथ अपोस्ट्रोफी लगाएंगे और ये क्या हो गया? पोजेशन। ठीक है, तो ये पोजेशन बीच में लगाना गलत बात है। ठीक है, अब एक बच्चे के दिल में सवाल आया, अब एक बच्चे के दिल में सवाल आया कि गुरुदेव एक छोटी सी बात और हमको बता दो। मान लो कोई भी Noun लिखा है हमारे सामने, हमने लगा दिया अपोस्ट्रोफी एस, इसके बाद हमने लगा दिया क्या गुरुदेव? पोजेशन। तो एक बात मुझे बता दो गुरुदेव कि आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब है वो किसके अनुसार हम लगाएंगे, है ना? क्योंकि ये सवाल तो गुरुदेव सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी पढ़ाया जाता है। हम्म, अब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पैदा कहां से हुआ? देखो इसे, देखो जरा, इसी की वजह से, Noun की वजह से ही पैदा हुआ। अभी आप देखना बहुत सारे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के नियम आपके साथ हम मिलकर तैयार करेंगे। तो बाबू आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब है वो किसके अनुसार होगी? है जी, इस Noun के अनुसार ना जी ना, किसके अनुसार होगी बेटा? इस लिखे हुए पोजेशन के अनुसार होगी, ठीक है। तो यानी कि यहां लिखी हुए इसमें आर किसकी वजह से है? राइट्स की वजह से। इज किसकी वजह से है? चैम्बर की वजह से। वर किसकी वजह से है? कमेंट्स की वजह से। यहां तक की बात समझ में आ गई बेटा?